गुड मॉर्निंग हमारे Class-10 के प्यारे बच्चों, आज एक फिर लंबी मैराथन क्लास चलने वाली है। आज लंबी मैराथन क्लास चलेगी आपकी Supplementary रीडर का दूसरा चैप्टर जो है The ThiefsStory. The ThiefsStory का प्यारे बच्चों ये देखिए आपका footprints without feet mean Supplementary reader का जो दूसरा चैप्टर है The ThiefsStory. प्यारे बच्चों आज इसका पूरा Hindi Explanation हम लोग देखने वाले हैं, हिन्दी व्याख्या देखने वाले हैं। एक एक वर्ड की मीनिंग बताते हुए पूरा विस्तार से आज हम लोग इसे पढ़ेंगे, पूरे चैप्टर को प्यारे बच्चों पढ़ेंगे। इस पूरे चैप्टर को एकदम विस्तार से आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। देखिए आपका पूरा पीडीएफ तैयार करा दिए हैं, पूरा पीडीएफ तैयार कराए हैं प्यारे बच्चों। इस पीडीएफ को तैयार कराने में पूरा टाइपिंग करा के लिखाने में पूरा एक दिन का समय लग गया प्यारे बच्चों। तो पूरा पीडीएफ आपके लिए प्यारे बच्चों तैयार है। आज हम लोग सिर्फ इसका Hindi Explanation, Hindi Explanation देखेंगे, एकदम विस्तार से चर्चा करेंगे। और इसके एक्सप्लेनेशन पर चलने से पहले, Hindi Explanation पर चलने से पहले पहले बता देते हैं कि अभी तक क्या क्या चीज़ें हो चुकी हैं प्यारे बच्चों। अभी तक आपका प्रोज में दो चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, मीन्स फर्स्ट फ्लाइट में प्रोज में दो चैप्टर कंप्लीट हो गया है। ए लेटर टू गॉड आपका कंप्लीट हो चुका है और दूसरा चैप्टर जो था Nelson Mandela long walk to freedom, प्यारे बच्चों ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। दो चैप्टर प्रोज में अभी तक कंप्लीट हो चुका है और उसके साथ पोइट्री वाले सेक्शन में आपकी तीन पोएम कंप्लीट हो चुकी है। ये जो पहले चैप्टर में आपका डस्ट ऑफ स्नो और फायर, फायर एंड आइस जो दिया था, दो पोएम इसमें पहले चैप्टर में जो प्रोज के पहले चैप्टर में दिया है वो कंप्लीट हो चुकी है। और जो दूसरे चैप्टर में Nelson Mandela long walk to freedom में जो पोएम दी गई थी a tiger in the zoo, प्यारे बच्चों उसे कंप्लीट कर चुके हैं। मीन्स प्रोज के दो चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, पोइट्री आपकी प्यारे बच्चों तीन चैप्टर कंप्लीट हो गई है, पोइट्री आपकी तीन चैप्टर कंप्लीट हो गई है और प्रोज का प्यारे बच्चों दो चैप्टर कंप्लीट हो गया है। और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में Supplementary रीडर का प्यारे बच्चों पहला चैप्टर कंप्लीट हो गया है। ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। इसका short answer type question, long answer type question, multiple choice question, true false, Hindi explanation पूरा जो है हमने करा दिए हैं। मीन्स आपका Supplementary रीडर का प्यारे बच्चों पहला चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। आज हम लोग चलेंगे The ThiefsStory दूसरा चैप्टर। और यदि आपने यहाँ तक कवर नहीं किए हैं, यदि कोई चैप्टर आपका छूटा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे, आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपका मिल जाएगा, प्लेलिस्ट आपकी मिल जाएगी UP board class tenth English new syllabus, UP board class tenth English new syllabus करके ये प्लेलिस्ट बनी है। तो आप प्यारे बच्चों वहां पर जाएंगे, आपको उसमें ए टू जेड सारी क्लासें मिल जाएंगी। अभी तक जितनी क्लासें चली हैं एक सीरियल वाइज आपको उसमें प्लेलिस्ट में सारी वीडियो मिल जाएंगी, सारी क्लास मिल जाएंगी। आप वहां से प्यारे बच्चों कंप्लीट कर लेना जिसका भी अभी तक छूटा है। तो आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट में देखेंगे आपकी playlist UP board class tenth English new syllabus करके प्लेलिस्ट बनी है, तो आप प्यारे बच्चों वहां से कवर कर लेंगे। तो आज चलते हैं हम लोग जल्दी से अपने टॉपिक पे आ जाते हैं, The ThiefsStory. आज आपका जो टॉपिक चलने वाले हैं प्यारे बच्चों वो कौन से चलेगी, The ThiefsStory चलेगी प्यारे बच्चों। पहले एक मिनट में इसकी कहानी एकदम शॉर्टकट इसकी कहानी बता रहे हैं। शॉर्टकट कहानी इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जो है अभी चैप्टर पढ़ने ही चल रहे हैं, तो इसलिए कहानी आपको पता ही चल जाएगी। लेकिन थोड़ा सा आप जान जाओ, जो है थोड़ा सा आपके दिमाग में कहानी रहेगी तो पढ़ेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। द थीफ मीन्स होता है चोर, स्टोरी मीन्स कहानी, एक चोर की कहानी। मीन्स चैप्टर का नाम क्या है प्यारे बच्चों, The ThiefsStory. Thief means होता है चोर, स्टोरी मीन्स कहानी, एक चोर की कहानी। अब एक चोर की कहानी, इस पूरे चैप्टर में एक चोर की ही कहानी ही है।
एक ऐसे चोर की कहानी है, पहले एक दो मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा लगेगा मुझे स्टोरीज के बताने में। एक ऐसे चोर की कहानी है जो हर महीने अपना नाम चेंज करता था। जैसे कहीं नौकरी जाना जाता था तो वहाँ अपना नाम बदल करके आता था, और उसके बाद कहीं चोरी करता था कुछ और नाम बताता था। मीन्स हमेशा नाम बदलता रहता था। क्यों बदलता रहता था? क्योंकि वह बचना चाहता था पुलिस से बचने के लिए, क्योंकि नाम अगर सही नाम नहीं रहेगा तो पुलिस से आसानी से बच जाएगा, तो इसलिए हमेशा नाम चेंज कर देता था। और ये जो चोर था केवल पंद्रह वर्ष का चोर था, मीन्स लड़का जो था चोर था वो केवल पंद्रह वर्ष का था, पंद्रह वर्ष का लड़का था जो चोर था। और फिर जो है इस चैप्टर में जो कहानी है, इस चैप्टर में वह एक पच्चीस साल के व्यक्ति को जो है उसे फंसाना चाहता है, उसे उसे चोरी करना चाहता है। एक 25 वर्ष का व्यक्ति रहता है जिससे वह चोरी करना चाहता है। ये 15 वर्ष का है, लेकिन सोचो 25 वर्ष के बच्चों को वह चोरी करना चाह रहा है, 25 वर्ष के व्यक्ति को वह चोरी उससे चोरी करना चाह रहा है। तो इस चैप्टर में पूरा बताया गया है कि उस वह बच्चा जो है जो 15 वर्ष का चोर रहता है, इसमें इस चैप्टर में उसका नाम हरि सिंह, अपना नाम क्या बताता है, हरि सिंह इस इसमें बताता है। मीन्स इस राइटर से इसमें जो व्यक्ति है पच्चीस वर्ष का जिसको वह चोरी करता है, तो उससे इसमें क्या बताता है, अपना नाम हरि सिंह बताता है। और जो 25 वर्ष का व्यक्ति है उसका नाम क्या है, अनिल नाम है। अनिल और हरि सिंह दोनों नाम रखना। हरि सिंह कौन है, चोर है, 15 वर्ष का बच्चा जो चोर है, और अनिल कौन है जिससे वह लूटने का प्लान बनाता है, तो वही है हरि जो है अनिल उसका नाम है। तो प्यारे बच्चों इसमें होता क्या है कि फिर उसके बाद कहानी वह लूटने का उससे कोशिश करता है, लेकिन जो 25 वर्ष का व्यक्ति अनिल है इतना मॉडेस्ट है, इतना जो है उससे मतलब इतना इसके ऊपर ट्रस्ट करने लगता है, मीन्स चोरी का उसके दिमाग में पूरी तरह से उस पर भरोसा करने लगता है, तो वो वह उसे लूट नहीं पाता है, उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है, मीन्स वह चोरी उससे कर नहीं पाता है। तो इस चैप्टर में बस वही कहानी है कि वह चोरी कर नहीं पाता है, क्यों नहीं कर पाता, बस पूरी कहानी वही है। इस चैप्टर को पढ़ोगे तो बहुत मजा आएगा प्यारे बच्चों। तो जल्दी से आप लोग अपनी किताब खोल लें, किताब खोल लें, कॉपी ले लें और पेन ले लें। किताब कॉपी पेन लेकर के आराम से बैठ जाएं। जो वर्ड मीनिंग आपको टफ लगे वर्ड मीनिंग लिखते हुए आराम से चले प्यारे बच्चों। ए टू जेड थोड़ा धीरे धीरे पढ़ाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप वर्ड मीनिंग लिखते हुए आराम से प्यारे बच्चों पढ़ते हुए चलेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। तो आप वर्ड मीनिंग लिखते हुए आराम से जो है चलेंगे तो चीज़ें बहुत अच्छे से, थोड़ा सा समय लगेगा, वीडियो हो सकता है लंबा चला जाए तो उससे आप लोग परेशान मत होइए। हो सकता है डेढ़ घंटे की वीडियो चला जाए, दो घंटे की वीडियो चला जाए, तो आप उससे परेशान मत होइए, बस आप ले करके बैठ जाइए और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए बस प्यारे बच्चों। तो जल्दी से आ जाते हैं, देखिए यहाँ से आपकी कहानी शुरू होती है, The Thief's Story by Suraj Yadav Jaunpur. और दी टेक्स्ट जो है आपका टेक्स्ट चैप्टर का जो टेक्स्ट दिया है आप में, दी टेक्स्ट करके जो दिया है वहाँ से जल्दी से आ जाते हैं। तो प्यारे बच्चों कहाँ से शुरू हुआ है, a young boy. Young means होता है नौजवान, बॉय मीन्स लड़का, एक नौजवान लड़का। अब अ मीन्स एक, यंग मीन्स नौजवान, बॉय मीन्स लड़का, मेक्स मीन्स बनाता है, फ्रेंड्स मीन्स दोस्त, विथ अनिल मीन्स अनिल नाम है। एक नौजवान लड़का अनिल को क्या बनाता है, मित्र बनाता है या दोस्त बनाता है।
अब अनिल, हमने बताया आपको जो 25 वर्ष का व्यक्ति है उसका नाम क्या है, अनिल है। तो अब इसी लाइन से ही शुरुआत किया गया है, ये भूमिका दिया हुआ है कि यह अ यंग बॉय, एक नौजवान लड़का, makes friends with Anil, Anil को क्या बनाता है, मित्र बनाता है। Anil trust him completely, Anil उसके ऊपर पूरी तरह से क्या करता है, भरोसा करता है। ट्रस्ट मीन्स, ट्रस्ट मीन्स भरोसा, हिम मीन्स उसका, कंप्लीटली मीन्स पूरी तरह से। अनिल उसका पूरी तरह से क्या करने लगता है, भरोसा करने लगता है। And employs him, employs means होता है काम देना, हिम मीन्स उसे, और उसे क्या दे देता है, काम देता है, मीन्स काम पे लगा लेता है, मीन्स उस लड़के को क्या करता है, काम पे लगा लेता है। Does the boy betray his trust, does means क्या, दी बॉय मीन्स लड़का, बेट्राई मीन्स होता है प्यारे बच्चों धोखा देना, बेट्राई मीन्स क्या होता है, धोखा देना। क्या वह लड़का धोखा देगा, हिज ट्रस्ट मीन्स उसके भरोसे पर, मीन्स क्या वह जो लड़का जिसे वह काम दिया हुआ है, जिसके ऊपर पूरी तरह भरोसा किया हुआ है, तो फिर कह रहे हैं क्या लड़का उसको भरोसे को, उसके भरोसे को धोखा देता है या नहीं, क्योंकि डज है तो इसलिए देता है, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट में कहेंगे। तो सिंपल से कहेंगे क्या लड़का उसके भरोसे को धोखा देता है। अब इस चैप्टर में आपको वही खोजना है, वही चैप्टर में आप पढ़ोगे कि क्या वह लड़का उसको धोखा देता है कि नहीं देता है। सिंपल सी बात है। तो सिंपल सी अभी तक क्या हुआ, एक नौजवान लड़का है जो अनिल को दोस्त बनाता है, अनिल पूरी तरह उस पर भरोसा करने लगता है और उसे काम देता है, और फिर वही क्या है कि क्या वह लड़का जो है अनिल को धोखा देता है या नहीं देता है, इस चैप्टर में आपको यही खोजना है। तो प्यारे बच्चों ये क्लियर हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं हुई ना। यंग फिर से देख लो, एकदम टाइम लगे तो टाइम की कोई दिक्कत नहीं है, आप अच्छे से सिर्फ आपको समझ में आना चाहिए बस। A young boy makes friends with Anil, एक नौजवान लड़का अनिल को मित्र बनाता है। अनिल ट्रस्ट हिम, अनिल उसके ऊपर भरोसा करता है, कंप्लीटली मीन्स पूर्ण रूपेण, अनिल पूर्ण रूपेण उसके ऊपर भरोसा करता है। एंड एम्प्लॉयज, एम्प्लॉयज मीन्स होता है काम देना, एम्प्लॉयज मीन्स होता है काम देना, हिम मीन्स उसे, और उसे काम देता है अर्थात नौकरी पर रख लेता है। Does the boy betray his trust, क्या वह लड़का उसके भरोसे को क्या करेगा, धोखा देता है या नहीं देता है, इस चैप्टर में आपको वही खोजना है। तो जल्दी से प्यारे बच्चों पहले पैराग्राफ पे आ जाओ, यहाँ से आपकी कहानी शुरू होती हो तो भूमिका दिया हुआ था, दो लाइन की भूमिका दिया हुआ था। अब कहानी ये प्यारे बच्चों यहाँ से शुरू होती है, जल्दी से आ जाओ सभी, यहाँ से जुड़ जाओ। तो यहाँ से जुड़ जाओ तो यहाँ पे आ जाते हैं, तो हम लोग पढ़ते हैं कहाँ से। I was steel, अब आई कौन कह रहा है, वह लड़का कह रहा है, मीन्स जो चोर है पंद्रह वर्ष का, उसने ही पूरी कहानी अपनी बताई हुई है। ये जो पंद्रह वर्ष का चोर लड़का है उसने ही इस चैप्टर को लिखा हुआ है, मीन्स इस, इस कहानी को पूरा नरेट किया हुआ है, बताया गया है, उसी के माध्यम से कहानी को बताया गया। आई जहां भी आएगा मीन्स उसी लड़के के लिए प्रयोग किया गया है। तो I was still a thief, मैं अभी भी चोर था।
When I met Anil, जब मैं अनिल से मिला, मेट मीन्स मिलना, जब मैं अनिल से मिला तो मैं तब भी क्या था, चोर था। मीन्स वह लड़का कह रहा है I was steel, मैं अभी भी, स्टील मीन्स अभी भी, अ थीफ मीन्स एक चोर था। When I met Anil, जब मैं अनिल से मिला, जब मैं अनिल से मिला तो मैं क्या था, चोर था। एंड दाऊ, और यद्यपि, ओनली फिफ्टीन मीन्स केवल पंद्रह वर्ष का था, और मैं यद्यपि, दाऊ मीन्स यद्यप, ओनली मीन्स केवल, फिफ्टीन मीन्स पंद्रह वर्ष का, मैं केवल कितने वर्ष का था, पंद्रह वर्ष का था। मैं यद्यपि मेरी आयु कितनी थी, पंद्रह वर्ष की थी। सोचो यह पंद्रह वर्ष का चोर लड़का है। I was I was an experienced, मैं अनुभव वाला हो गया था। अब भैया इसका पंद्रह वर्ष के लड़कों में कहाँ अनुभव होगा, ये चोरी करने की अनुभव की बात कर रहा है कि I was an experienced, मैं अनुभव वाला हो गया था, अर्थात मैं चोरी करने में अनुभवी हो गया था। बात समझे, I was an experienced means मैं अनुभव वाला हो गया था, मीन्स मैं चोरी करने में अनुभवी हो गया था। एंड फेयरली, और अच्छे रूप से, सक्सेसफुल मीन्स सफल, हैंड मीन्स हाथ, मेरा एक सफल हाथ था। अब प्यारे बच्चों बताओ, सफल हाथ होना मीन्स मेरा हाथ सफल था, मतलब हम जब चोरिया करते थे हथवा से ना, तो मेरा हथवा सफल था कि हम पकड़े नहीं जाते थे। वो कह रहा है कि मैं एक सफल चोर था, मेरा हाथ सफल था मीन्स क्या हो जाएगा, मैं एक सफल चोर था, जो पकड़ा ना जाए वही सफल चोर है, वही तो सक्सेसफुल हैंड है, उसका हाथ कभी पकड़ा नहीं गया, ठीक है। तो फिर भी मैं क्या था, काफ़ी अनुभवी था तथा एक सफल चोर था। मीन्स मेरा हाथ सफल था मीन्स मैं एक सफल चोर था। I was an experienced, मैं एक अनुभवी, अनुभवी चोर था और सफल चोर था। सोचो पंद्रह वर्ष की अवस्था में ये अनुभवी भी हो गया और सफल चोर भी हो गया। तो चलो प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं। Anil was watching a wrestling match. Wrestling means होता है प्यारे बच्चों कुश्ती वाली। रेसलिंग क्या होता है, कुश्ती होता है। तो Anil was watching, watching means देखना, अनिल देख रहा था अ रेसलिंग मैच मीन्स एक कुश्ती वाला मैच देख रहा था। अनिल एक कुश्ती वाला मैच देख रहा था। When I approached him, जब मैं उसके पास पहुंचा। अप्रोच्ड मीन्स होता है पहुंचना। जब मैं अनिल के पास पहुंचा या उसके समीप में पहुंचा तो वह क्या देख रहा था, रेसलिंग मैच देख रहा था। मीन्स एक कुश्ती का मैच देख रहा था, एक कुश्ती का क्या देख रहा था, मैच देख रहा था। He was about twenty five, वह कितने वर्ष का लगभग था, अबाउट मीन्स लगभग, ट्वेंटी फाइव मीन्स पच्चीस, वह लगभग पच्चीस वर्ष का था। अ टॉल, एक लंबा व्यक्ति था। लीन फेलो, एक लंबा हो गया। लीन मीन्स होता है प्यारे बच्चों अ लीन फेलो है, मीन्स उसका शरीर जो है बड़ा अच्छा शरीर था, मीन्स 25 वर्ष का लीन फेलो मीन्स उसका अच्छा, अच्छा, अच्छा शरीर, या फिर ऐ-, ऐसे भी कह सकते हो लीन मीन्स होता है झुका हुआ होना, तो उसका शरीर थोड़ा सा क्या था, झुका हुआ था। एंड ही लुक्ड, और वह प्रतीत होता था easy going. Easy going means प्यारे बच्चों क्या होता है, इजी मीन्स होता है आसान होता है, आसान, गोइंग मीन्स जाना, आसान जाना मीन्स लापरवाह टाइप का। वह कैसे था, इजी गोइंग मीन्स क्या हो जाएगा, लापरवाह टाइप का व्यक्ति था। ही लुक्ड, वह दिखता था, इजी गोइंग मीन्स लापरवाह दिखता था, काइंड मीन्स दयालु दिखता था, सिंपल मीन्स साधारण दिखता था, इनफ मीन्स पर्याप्त रूप से, फॉर my purpose means मेरे उद्देश्य के लिए, मेरे उद्देश्य के लिए यह बिल्कुल पर्याप्त था। अब भैया इस लड़कवा का उद्देश्य क्या है, चोरी करना है ना, मीन्स उसके चोरी के लिए यह बिल्कुल सही था। ये अनिल जो था उसकी चोरी के उद्देश्य के लिए बिल्कुल सही था, ये कह रहा है। तो क्या कह रहा है, and he looked easy going, वह बहुत लापरवाह दिखता था, काइंड मीन्स दयालु दिखता था, एंड सिंपल इनफ पर्याप्त रूप से साधारण था, फॉर my purpose means मेरे उद्देश्य के लिए, मेरे उद्देश्य के लिए यह पर्याप्त रूप से क्या था, अ, पर्याप्त रूप से प्यारे बच्चों क्या था, ये, अ, अ, पर्याप्त रूप से मेरे उद्देश्य के लिए यह पर्याप्त था, पर्याप्त रूप से नहीं था, ये पर्याप्त हो जाएगा। मेरे उद्देश्य के लिए यह क्या था प्यारे बच्चों, पर्याप्त था। तो जल्दी से फिर से देख लो, एंड काइंड, फिर से इसे एक लाइन को देख लो। He was about 25, वह लगभग 25 वर्ष का था। और टॉल मीन्स एक लंबा व्यक्ति था, लीन फेलो मीन्स उसका शरीर थोड़ा झुका हुआ था। ही लुक्ड इजी गोइंग, वह बहुत साधारण सा प्रतीत होता था, मीन्स वह बहुत लापरवाह था, काइंड मीन्स दयालु था, सिंपल मीन्स साधारण था, enough for my purpose means मेरे उद्देश्य के लिए पर्याप्त था, मीन्स जिस ढंग से मैं चोरी करना, जिससे, जिससे चोरी करना चाहता था, क्योंकि एक चोर क्या चाहेगा, उसका जिससे चोरी करे बहुत साधारण सा व्यक्ति हो, बहुत अच्छा व्यक्ति हो, जिससे कोई दिक्कत ना हो, ठीक है, यही तो एक चोर व्यक्ति चाहता है। अगर कोई फंसाने वाला व्यक्ति मिल जाएगा तो चोरी कर पाएगा, उससे नहीं कर पाएगा ना। तो वही बात है कि वह ऐसे ही इंसान को खोजता है जहां वह आसानी से चोरी कर ले, तो वही बात यहाँ पर है, ठीक है। यह मेरे उद्देश्य के लिए बिल्कुल पर्याप्त था। I had not had much luck of late, आप ध्यान देना, had not had much luck of late means होता है किस्मत का साथ देना, ठीक है। I had not had much of luck late means मेरी किस्मत कुछ दिन से साथ नहीं दे रही थी, मीन्स कुछ दिन से यह जो है चोरी नहीं कर पा रहा था। ध्यान देना, I had not had much luck of late means मेरी किस्मत कुछ दिन से साथ नहीं दे रही थी, अर्थात काम नहीं कर रही थी, अर्थात कईयों दिन से हम चोरी नहीं कर पा रहे थे। एंड थॉट, और सोचा, आई माइट बी एबल, मैं योग हूँगा, to get into the young man's confidence, means इस नौजवान व्यक्ति का शायद मैं विश्वास जीत लूँ। अब वह सोचता है कि जो है मैं शायद इस नौजवान व्यक्ति जो है इसका शायद मैं विश्वास को क्या कर लूँ, जीत लूँ। कॉन्फिडेंस मीन्स होता है विश्वास, किसी का कॉन्फिडेंस में आना अर्थात विश्वस्त होना। कहते नहीं कि ये मेरे कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस मीन्स विश्वस्त है, जिस पे विश्वास किया जा सके, ठीक है। तो अब वह कहता है कि मैं शायद इस जो है अनिल का जो है शायद मैं क्या कर सकूं, विश्वास जीत लूं। और जब चोर होता है पहले तो विश्वास ही जीतेगा ना, पहले तो चोरी करने विश्वास जीतेगा फिर उसे चोरी करेगा ना, उसे धोखा देगा ना। तो वही बात है कि जो है वह सोचता है, वह कहता है कि मैं शायद जो है अनिल का क्या कर लूँगा, इस व्यक्ति का क्या कर लूँगा, विश्वास जीत लूँगा, कॉन्फिडेंस जीत लूँगा। तो प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, you look a bit of wrestler yourself, I said. मैंने क्या कहा, I said means वह चोर क्या कह रहा है, you look आप दिख रहे हो, अ बिट मीन्स होता है थोड़ा सा, अ बिट मीन्स थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत या कुछ। आप रेसलर मीन्स क्या दिख रहे हो, क्योंकि वह तो रेसलर मैच देख रहा है, तो कुश्ती के मैच देख रहा था। तो वही कह रहा, अनिल कह रहा है कि आप कुछ एक कुश्ती के पहलवान के समान दिख रहे हो। Your self means स्वयं, मीन्स आप स्वयं जो है क्या दिखते हो, पहलवान दिखते हो, रेसलर दिखते हो। रेसलर कौन होंगे, पहलवान ही होंगे ना। कुश्ती में जो पहलवानी करते हैं वही तो रेसलर होते हैं। रेसलिंग मैच अलग होता है, रेसलिंग जो कुश्ती होती है उसे रेसलिंग बोलते हैं, लेकिन जो कुश्तियाँ करता है, जो पहलवानवा होता है उसे क्या बोलते हैं, रेसलर, रेसलर बोलते हैं। तो क्या हो जाएगा, you look आप दिख रहे हो, अ बिट मीन्स थोड़ा सा, आप अ रेसलर, एक रेसलर आप भी दिख रहे हो, मीन्स आप भी एक पहलवान दिख रहे हो। योर सेल्फ मीन्स स्वयं, स्वयं आप भी क्या दिख रहे हो, एक पहलवान दिख रहे हो। I said मैंने कहा, मैंने कहा कि आप स्वयं एक पहलवान दिख रहे हो। A little flattery, flattery means होता है चापलूसी, फ्लैटरी मीन्स होता है क्या, चापलूसी। अ लिटिल मीन्स थोड़ी सी चापलूस, चापलूसी, हेल्प्स, हेल्प्स मीन्स मदद करती है, इन मेकिंग फ्रेंड्स मीन्स दोस्त बनाने में। किसी को दोस्त बनाना है तो थोड़ा सा चापलूसी तो करना ही पड़ेगा। तो वही कह रहा, अ लिटिल फ्लैटरी, एक थोड़ी सी जो है चापलूसी, हेल्प्स मीन्स मदद करती है, इन मेकिंग फ्रेंड्स मीन्स दोस्त बनाने में। दोस्त बनाने में थोड़ी सी चापलूसी क्या करती है प्यारे बच्चों, मदद करती है। जैसे जब लड़का लड़की को प्रपोज करता है, ठीक है, तो लड़कियां की तारीफ करेगा तभी तो लड़कियां पटेगी, नहीं तो कहाँ पटती है। तो वही बात है कि बिना तारीफिया के नहीं कोई जो होता है। अगर आपको दोस्त बनाना है, किसी दोस्त को कह दो कि तुम बहुत आज सुंदर दिख रहे हो, आज तो तुम एकदम धमाल दिख रहे हो, आज तुम तुम्हारा कोई जवाब नहीं, वो धीरे धीरे आपके प्रति अट्रैक्ट होता चला जाएगा, उसे आप आसानी से दोस्त बना लोगे, ठीक है। तो वही बात है, मूवी में देखते हो ना, हीरोइन की जब तारीफ हीरो कर देता है तभी तो जो है उसी में जमती है ना, तो थोड़ा चापलूसी तो करना ही पड़ता है। वही ये भी ट्रिक अपना रहा है। सोचो पंद्रह वर्ष का बच्चा है लेकिन बहुत समझदार, एकदम एक्सपर्ट चोर है।
तो वही कह रहा है कि अ लिटिल फ्लैटरी, एक थोड़ा सा चापलूसी, हेल्प्स मीन्स मदद करती है, इन मेकिंग फ्रेंड्स मीन्स दोस्त बनाने में। थोड़ी सी चापलूसी दोस्त बनाने में क्या करती है, मदद करती है। बहुत बेहतरीन लाइन प्यारे बच्चों है। आगे चलते हैं। सो डू यू, तुम भी, डू यू मीन्स तुम भी दिखते हो, तुम भी क्या दिखते हो मीन्स तुम भी पहलवान की तरह दिखते हो। ये कौन कहा, अनिल कहा होगा। अनिल कहा so do you means he replied, वह उत्तर देता है। ही रिप्लाई, ही मीन्स वह, रिप्लाइड मीन्स उत्तर देता है। जब मैंने उससे कहा कि तुम तो पहलवान के समान दिख रहे हो, तो अब वह उत्तर देता है सो डू यू, आप भी दिखते हो, आप भी कैसे दिखते हो, एक छोटे पहलवान की तरह आप भी दिखते हो। ही रिप्लाइड, वह उत्तर देता है, वह उत्तर देता है कि आप भी दिखते हो मीन्स आप भी पहलवान की तरह दिखते हो। Which put me off for a moment, put off means प्यारे बच्चों होता है परेशान कर देना, निरुत्तर कर देना। विच पुट ऑफ मी, जो मुझे निरुत्तर कर दिया, फॉर अ मोमेंट मीन्स एक क्षण के लिए, एक पल के लिए। जब उसने कहा कि तुम भी पहलवान दिख रहे हो, तब जो है मुझे एक क्षण के लिए, एक पल के लिए उसने क्या कर दिया, निरुत्तर कर दिया। मीन्स मेरे पास कोई जवाब नहीं था। आगे देखते हैं प्यारे बच्चों, मेरे पास कोई जवाब नहीं था तो आगे देखते हैं। I said, मैंने कहा, हाँ, which put off for a moment, मुझे एक क्षण के लिए निरुत्तर कर दिया। बिकॉज, क्योंकि, एट दैट टाइम, मैं उस समय, I was rather rather thin, मैं बहुत पतला था। मैं इसलिए एकदम निरुत्तर हो गया, इसलिए भौचक्का सा रह गया, पुट ऑफ हो गया, क्योंकि मैं उस समय बहुत पतला था। अब जब पतला है तो कैसे रेसलर बनेंगे, पहलवान कैसे बनेंगे। लेकिन फिर भी उसने कहा कि तुम भी दिख रहे हो। उस व्यक्ति ने कहा, 25 वर्ष का जो व्यक्ति था उसने कहा तुम भी दिख रहे हो, मीन्स तुम भी पहलवान की तरह दिख रहे हो। तो यह बात मुझे इसलिए परेशान की क्योंकि उस समय मैं बहुत पतला था, 15 वर्ष का था और बहुत पतला था, इसलिए वह बात मुझे परेशान की। लेकिन फिर भी यह देखो क्या करता है, किस प्रकार से उसे बा-, बातों में लेता है। वेल, ठीक है, I said modestly, modestly means होता है विनम्रतापूर्वक, मॉडेस्टली मीन्स प्यारे बच्चों क्या होता है, विनम्रतापूर्वक। I said मॉडेस्टली, मैंने विनम्रतापूर्वक कहा, क्या कहा प्यारे बच्चों, I do wrestle a bit, wrestle means पहलवानी करना, कुश्ती करना। I do a wrestle, मैं कुश्ती करता हूँ, अ बिट मीन्स थोड़ा सा। देखो ये कुश्ती उश्ती कुछ नहीं करता है जो 15 वर्ष का है, लेकिन फिर भी झूठ बोल रहा है कि आई डू, मैं करता हूँ, अ रेसल मीन्स कुश्ती, अ बिट मीन्स थोड़ा सा, मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ, कुश्ती करता हूँ। वह जो है चोर रिप्लाई करता है, व्हाट्स योर नेम, आपका नाम क्या है। हरि सिंह। वह व्यक्ति पूछता है व्हाट्स योर नेम, आपका नाम क्या है। तो यह चोर बताता है हरि सिंह, मेरा नाम क्या है, हरि सिंह है। आई लाइड, मैंने झूठ बोला। जब उसने पूछा कि व्हाट्स योर नेम, आपका नाम क्या है, तो मैंने कहा हरि सिंह। <coughs> I lied, और मैंने क्या किया है प्यारे बच्चों, झूठ बोला है। I took a new name every month, मैं प्रत्येक महीने, एवरी मंथ मीन्स प्रत्येक महीने, मंथ मीन्स महीने, मैं प्रत्येक महीना एक नया नाम रख लेता था। आई टुक मैं ले लेता था, रख लेता था, न्यू नेम मीन्स नया नाम, एवरी मंथ मीन्स प्रत्येक महीना, प्रत्येक महीना मैं एक नया नाम क्या कर लेता था, रख लेता था। दैट केप्ट मी अहीड, जो मुझे छिपा करके रखता था, ऑफ द पुलिस मीन्स पुलिस से, जो मुझे पुलिस से क्या करता था, बचाता था। मैं इसलिए प्रत्येक महीने अगला नाम बदल देता था क्योंकि वह मुझे पुलिस से बचाता था। And my former, former means पहले वाले, एम्प्लॉयर्स मीन्स जो नौकरी दिए होते हैं, ठीक है, और जो पूर्ववर्ती नौकरी देने वाले होते हैं, पूर्ववर्ती जो नौकरी देने वाले होते हैं, और मुझे पुलिस से यह क्या करता है, बचाता है। क्या बचाता है कि मैं प्रत्येक महीने अपने नाम को परिवर्तित कर देता हूँ। परिवर्तित क्यों करता हूँ? क्योंकि चोर हूँ, तो ये चीज़ें मुझे बचाएंगी, एक तो पुलिस से बचाएंगी और जिसके यहाँ नौकरी किए रहेंगे वो उससे भी बचाएंगी, क्योंकि उससे तो मेरा ओरिजिनल कुछ पता ही नहीं होगा, ठीक है। तो वही ब-, कह रहा है कि यह मुझे पुलिस और जो फार्मर मीन्स होता है पहले, एम्प्लॉयर्स मीन्स नौकरी देने वाले, और जो मुझे पहले नौकरी देने वाले होते हैं उनसे यह मुझे क्या करती है, केप्ट मीन्स बचाती है। ये चीज़ें मुझे क्या करती हैं, बचाती हैं। तो प्यारे बच्चों ये आपका था पहला पैराग्राफ, दस पैराग्राफ है, तो ये आपका पहला पैराग्राफ प्यारे बच्चों ख-, कंप्लीट हुआ। अब हम लोग बढ़ेंगे दूसरे पैराग्राफ की तरफ, देखेंगे दूसरे पैराग्राफ में क्या है। जल्दी से प्यारे बच्चों अप-, अपनी किताब में आप दूसरे पैराग्राफ में आ जाओ। अपनी किताब लेके बैठो, नहीं तो पीट देंगे सभी को, तो इसलिए किताब और, अ, कॉपी और पेन लेकर के बैठो, ठीक है। लापरवाही करोगे ना तो घरवा तक आएंगे, तो इसलिए जो है बिल्कुल लापरवाही और लापरवाही मत करना, ठीक है। एग्जाम इस बार नया सिलेबस आया, टफ सिलेबस है, लापरवाही बिल्कुल ना करना, ठीक है। चलो आगे चलो, ए, पैराग्राफ नंबर दो में चलते हैं प्यारे बच्चों। इसमें देखते हैं क्या है। After this introduction, introduction means होता है परिचय। आफ्टर दिस इंट्रोडक्शन मीन्स इस परिचय के बाद, आफ्टर दिस इंट्रोडक्शन मीन्स इस परिचय के बाद, अनिल टॉक्ड, अनिल ने बात किया अबाउट द वेल ऑयल्ड, जो पूरी तरह से तेल लगाए हुए, वेल मीन्स अच्छी तरह से, ऑयल मीन्स तेल लगाना, जो पूरी तरह से अच्छी तरह से तेल लगाए हुए हैं। रेसलर्स मीन्स धावक, सॉरी रेसलर मीन्स पहलवान, जो पूरी तरह से अच्छी तरह से मीन्स अच्छी तरह से तेल लगाए हुए पहलवान हैं। और जब पहलवानियाँ जो करने जाते हैं उनके देखोगे ना एकदम शरीर में पूरा तेल लगा रहता है, ठीक है, एकदम जिससे, अ, जो उन्हें पकड़े जो है कुश्ती में वो सरक जाए, जो है उन्हें सही से पकड़ ना पाए, इसलिए तेल लगाए रहते हैं। तो वही कह रहा है कि अनिल टॉक्ड, अनिल ने बात किया about the well oiled wrestlers, खूब तेल लगाए हुए उन पहलवानों के बारे में। Who were grunting, grunting means प्यारे बच्चों होता है गुर्राना। ग्रंटिंग मीन्स क्या होता है? गुर्राना। जो क्या कर रहे होते हैं? गुर्रा रहे होते हैं, ठीक है। तो अनिल उन सभी के बारे में बात कर रहा था, उन पहलवानों के बारे में बात, तेल लगाए हुए पहलवानों के बारे में बात कर रहा था। Who were grunting, जो गुर्रा रहे थे, लिफ्टिंग उठा रहे थे, थ्रोइंग पटक रहे थे। लिफ्ट मीन्स उठाना, थ्रो मीन्स पटकना। जो उठा रहे थे और पटक रहे थे, ईच अदर अबाउट मीन्स एक दूसरे को, जो एक दूसरे को उठा रहे थे, पटक रहे थे, उन सभी के बारे में अनिल क्या करता है प्यारे बच्चों? बात करता है। अनिल कौन है? उस जो 25 वर्ष का लड़कवा है वो अनिल है, ठीक है। और ये 15 वर्ष का जो लड़कवा है ना, उसने उसका नाम तो सही वाला नहीं पता है, लेकिन इसमें तो अपना नाम हरि सिंह बताया है। तो क्या करता है कि अनिल तेल लगाए हुए पहलवानों के बारे में बात करता है। Who were grunting, जो गुर्रा रहे होते हैं, lifting and throwing each other, एक दूसरे को उठा करके पटक रहे हैं। I did not have much to say, मेरे पास कहने के लिए और कुछ नहीं है। मीन्स मेरे पास कहने के लिए कुछ अधिक नहीं था। कौन कह रहा है? वो पंद्रह वर्ष का लड़कवा कह रहा है कि I did not have much to say, मेरे पास कहने के लिए कुछ अधिक शब्द नहीं था। अनिल वॉक्ड अवे, अनिल वहां से क्या कर दिया गया? चल दिया। वॉक्ड अवे मीन्स चलना। अनिल वॉक्ड अवे, अनिल वहां से क्या किया? चल दिया। I followed, मैंने पीछा किया। फॉलोड मीन्स फॉलो करना मीन्स होता है क्या करना प्यारे बच्चों? पीछा करना। I followed, जैसे मूविया में हीरो हीरोइन का पीछा करता है ना, वही है फॉलो, मतलब हीरो हीरोइया हीरोइनिया का फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो पीछा करना मीन्स होता है फॉलो होता है। I followed, मैंने पीछा किया। कैजुअली मीन्स सामान्यता, कैजुअली मीन्स बिना कोई पर्पज, सामान्यता मैंने क्या किया, नॉर्मल ढंग से मैंने बिना उद्देश्य के, मैंने जो है उद्देश्य तो हालांकि चोरी करना ही था, मीन्स कोई फॉर्मेलिटी मीन्स एकदम तगड़ा वाला पीछा करना नहीं, उसने केवल क्या किया, अनिल का पीछा किया, मीन्स उसके पीछे पीछे चलने लगा। हेलो अगेन ही सेड, उसने कहा, ही सेड मीन्स वह बोला, हेलो अगेन मीन्स पुनः हेलो बोला, वह उसने जो है पुनः हेलो बोला कि जो है काकी मेरे पीछे क्यों चल रहे हो, इसलिए उसने पुनः हेलो बोला। I gave him, मैंने उसे दिया, my most appealing smile. My most means मेरी सर्वोत्तम, अपीलिंग मीन्स आकर्षक, स्माइल मीन्स मुस्कान, मैंने अपनी सबसे आकर्षक मुस्कान को दिया। I gave मैं दिया, हिम मीन्स उसे, माई मीन्स मेरी, मोस्ट मीन्स एकदम बेहतरीन वाली, अपीलिंग मीन्स आकर्षक, स्माइल मीन्स मुस्कान। मैंने अपनी एक बेहतरीन मुस्कान उसे दी। ये पंद्रह वर्ष का लड़का कह रहा है कि मैंने उसे एक बेहतरीन मुस्कान दी, मतलब इस आकर्षक मुस्कान मीन्स अट्रैक्टिव मुस्कान दी, मीन्स इस ढंग से मुस्कुराया कि सामने वाला आकर्षित ही हो जाए, इसलिए अपीलिंग मुस्कान है। अपीलिंग मीन्स होता है अपीलिंग स्माइल है, अपीलिंग मीन्स होता है आकर्षक मुस्कान। मैंने उसे एक आकर्षक मुस्कान दिया।
अब आकर्षक मुस्कान दिया तो मतलब सामने वाला फ्लैट होगा ही, सामने वाला तो तुम्हारे चक्कर में पड़ ही जाएगा, ठीक है। लड़कियां जब जो है एक बार मुस्किया देती हैं तो आप लोग पीछे पड़ जाते हो ना, तो वही बात है यहाँ भी जो है अनिलवा वही काम कर रहा है, चोरवा पंद्रह वर्ष का कर रहा है, उसे एक एकदम बेहतरीन वाली आकर्षक मुस्कान दी। आगे देखो क्या होता है, I want to work for you, इस मुस्कान के साथ कहता है I want, मैं चाहता हूँ, टू वर्क फॉर यू, आपके लिए काम करना, मैं चाहता हूँ आपके लिए काम करना। I said, मैंने कहा, मैंने कहा कि मैं आपके लिए काम करना चाहता हूँ, और मैंने क्या दिया है, एक आकर्षक मुस्कान दिया है। मतलब आकर्षक देखो, मतलब मना भी न कर पाए इस ढंग से मुस्कान दिया। अब वह काम मांग रहा है और मना भी न कर पाए, इसलिए बेहतरीन स्माइलिंग दिया है उसके फेस पे। तो आकर्षक मुस्कान के साथ मैंने उससे कहा कि मैं आपके लिए क्या करना चाहता हूँ, काम करना चाहता हूँ। फिर अनिल देखो क्या कहता है, but I can't pay you, लेकिन मैं तुम्हें वेतन नहीं दे सकता हूँ। पे मीन्स वेतन देना, ठीक है, पे I can't pay you, मैं आपको वेतन नहीं दे सकता हूँ। अब अनिल कहता है कि मेरी मजबूरी है कि मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं आपको वेतन दे सकूँ। भले आपकी मुस्कान बहुत अच्छी, सब कुछ बहुत अच्छा है, मुझे आप बहुत प्यारे लग रहे हो, सब कुछ है, लेकिन इतना मेरे पास पैसा नहीं है कि मैं आपको क्या कर सकूं, पे कर सकूं, मीन्स वेतन दे सकूं। आप काम करोगे तो कुछ ना कुछ वेतन लोगे। तो वही बात कर रहा है कि मेरे पास इतना नहीं है कि मैं क्या कर सकूं, आपको पे कर सकूं। आगे चलो प्यारे बच्चों, आगे देखते हैं। देखो चैप्टर को एकदम इंटरेस्टिंग बना के पढ़ोगे ना बहुत मजा आएगा। एकदम पढ़ते चलो, आप किताब लेकर के बैठे रहो एकदम। देखो दो घंटा तीन घंटे की जितनी भी लंबी क्लास होगी ना, आपको बोरिंग नहीं महसूस होगा। इस ढंग से पढ़ाएंगे कि आपको बोरिंग नहीं महसूस होगा। लेकिन जो भी बातें कहते हैं सिर्फ मजाक के तौर पे कहते हैं, आप लोग उसे सीरियस मत लिया करो जो चीज़ें मजाक में बोलते हैं, ठीक है। आगे चलो। I thought, मैंने सोचा, that over for a minute means एक मिनट के लिए मैंने सोचा, क्योंकि जो है उसने कहा कि मैं पे नहीं कर सकता हूँ, मैं सैलरी नहीं दे सकता हूँ तुम तुम्हें, तो वही करा। I thought, मैंने सोचा, over for a minute means एक मिनट के लिए मैंने सोचा। परहैप्स, परहैप्स मीन्स प्यारे बच्चों होता है शायद, परहैप्स शायद, I had misjudged my man means शायद मैंने मिसजज्ड कर दिया हो। मिसजज मीन्स पहचानने में गलती करना, शायद मैंने पहचानने में गलती कर दिया। माई मैन मीन्स दिस व्यक्ति, इस व्यक्ति को, इस व्यक्ति को शायद मैंने पहचानने में गलती कर दिया। हरी से हरी सिंह इसे क्यों, वह चोर हरी सिंह इसे क्यों कह रहा है कि शायद मैंने इस व्यक्ति को पहचानने में गलती कर दिया, क्योंकि उसे क्या चाहिए, एक बकरा चाहिए, और बकरा ऐसा चाहिए जिसके पास पैसा हो। अगर ये मुझे पे नहीं कर सकता है तो मतलब इसके पास ज़्यादा पैसा वैसा नहीं है। तो वही कह रहा है कि शायद मैंने गलती कर दिया कि इस बकरे को चुनने में, मीन्स इस व्यक्ति को चुनने में शायद मैंने क्या कर दिया, गलती कर दिया। मिसजज मीन्स होता है गलती कर देना, ठीक है, सही जज नहीं कर पाना, सही निर्णय न ले पाना, वही कह रहा है।
I asked, मैंने पूछा, कैन यू फीड मी, क्या तुम मुझे भोजन खिला सकते हो। फीड मीन्स खिलाना, फीड, फीड जो है फूड का सेकंड फॉर्म है। कैन यू फीड मी, क्या आप मुझे भोजन खिला सकते हो। ठीक है, तुम्हारे पास पैसा नहीं, वेतन मत देना, लेकिन तुम क्या मुझे भोजन खिला सकते हो। कैन यू कुक, तब वह पूछता है कि क्या आप भोजन बना सकते हैं। Can you cook, sorry, can you cook, क्या आप भोजन बना सकते हैं। कुक मीन्स भोजन बनाना, क्या आप भोजन बना सकते हैं। आई कैन कुक, मैं भोजन बना सकता हूँ। आई लाइड अगेन, मैंने पुनः झूठ बोला। उस व्यक्ति से मैंने पुनः झूठ बोला कि हाँ मैं क्या कर सकता हूँ, भोजन बना सकता हूँ। तथा एकदम झूठा है, ये चोर है तो मतलब चोर के ऊपर भरोसा करने लायक है ना, बिल्कुल नहीं करने वाला लायक होता है। तो इसलिए चोर जो नहीं बोलेगा ना, कुछ झूठे ही बोलेगा, ठीक है, उसके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता। वही बात है, इसने पुनः झूठ बोला कि मैं भोजन बना सकता हूँ। It if sorry it if है, इफ़ यू कैन कुक, यदि आप भोजन बना सकते हैं, then maybe I can feed you, तब शायद मैं आपको खिला सकता हूँ। अगर आप भोजन बना सकते हैं तो शायद मैं आपको क्या खिला कर सकता हूँ, खिला सकता हूँ। उस व्यक्ति ने कहा, 25 वर्ष के उस व्यक्ति ने कहा कि यदि आप खाना बना सकते हैं तो मैं आपको खिला सकता हूँ। आगे देखते हैं। He took me to his room, वह मुझे अपने रूम पर ले गया, मीन्स अपने कमरे पर ले गया, वह मुझे अपने कमरे पर ले गया। ओवर दी जम, जमुना स्वीट शॉप, ठीक है, जमुना स्वीट शॉप, जो ओवर मीन्स ऊपर था, दी जमुना स्वीट शॉप, जमुना मिठाई, जमुना मिठाई भंडार के ऊपर था। वह अपने मुझे कमरे पर ले गया, जो उसका कमरा था जमुना मिठाई की दुकान से वह ऊपर था। जमुना मिठाई दुकान के ऊपर वह अपने कमरे में मुझे क्या ले गया प्यारे बच्चों, ले गया। एंड टोल्ड मी, और मुझसे कहा, I could sleep on the balcony, मैं बालकनी में सो सकता था। और उसने मुझसे कहा कि मैं कहाँ सो सकता हूँ, बालकनी में सो सकता हूँ। मीन्स उसने, किसने कहा, अनिल ने कहा कि मैं बालकनी में सो सकता हूँ। किसको कहा, चोरवा को कहा, ठीक है। But the meal I could, I cooked, meal means भोजन, आई कुड मीन्स बनाया, लेकिन जो भोजन मैंने बनाया, but the meal I cooked, लेकिन जो भोजन मैंने बनाया, that my, that might must have been terrible, वह संभवतः बहुत भयानक था। टेरिबल मीन्स होता है भयानक, वह संभवतः क्या था, भयानक था। बिकॉज क्योंकि अनिल गेव, अनिल ने दे दिया it to a stray dog. एक स्ट्रे मीन्स क्या, स्ट्रे मीन्स प्यारे बच्चों क्या होता है, आवारा, डॉग मीन्स कुत्ता, एक आवारे कुत्ते को दे दिया। मीन्स जो भोजन मैंने उस रात्रि को बनाया था उस पूरे भोजन को उठा करके उसने आवारे कुत्ते को दे दिया। मीन्स भोजन बहुत ही बेकार रहा होगा, क्योंकि बनाना तो इसे आता ही नहीं था, तो झूठ बोला था कि हम बनाने लग सकते हैं, तो अनिल ने उसे बनवा दिया होगा, तो देखा होगा कि एकदम बेकार भोजन बनाया हुआ है, ठीक है। तो उसने सारा भोजन उठाया और कुत्ते को दे दिया। स्ट्रे, स्ट्रे मीन्स किस कुत्ते को दिया, स्ट्रे मीन्स आवारा कुत्ता, स्ट्रे मीन्स होता है आवारा, आवारे कुत्ते को दे दिया। एंड टोल्ड मी, और मुझसे कहा टू बी ऑफ, यहाँ से चले जाओ। और मुझसे उसने कहा कि एंड टोल्ड मी, मुझसे कहा टू बी ऑफ, यहाँ से क्या हो जाओ, चले जाओ। मीन्स अनिल ने फिर मुझसे कहा कि यहाँ से चले जाओ, मतलब जब तुम खाना बना ही नहीं सकते तब तो झूठ बोले हो, तब यहाँ से चले जाओ, ठीक है। बट लेकिन I just hung around, मैं वहीं पर हंग मीन्स रुक जाना, ठहर जाना, मैं वहीं पर रुका रहा, ठहरा रहा। कौन कह रहा है? वह कह रहा है कि पंद्रह वर्ष का लड़का कि लेकिन मैं वहां से कहीं गया नहीं, ठहरा रहा। स्माइलिंग, मुस्कुरा रहा था, in my most appealing way, means अपनी आकर्षक मुस्कान दे रहा था। देखो कैसे फंसा रहा है। मैं वहां पर खड़ा होकर के उसे आकर्षक मुस्कान दे रहा था, मीन्स उसकी तरफ एकदम आकर्षक ढंग से मुस्कुरा मुस्कुरा रहा था। कौन मुस्कुरा रहा है? चोर मुस्कुरा रहा है, ठीक है। And he couldn't help laughing, और he couldn't help laughing means वह बिना हंसे रह ही नहीं पाया। मैं उसकी तरफ वहीं खड़ा होकर के इस ढंग से मुस्कुरा रहा था कि he couldn't he couldn't help laughing, वह बिना मुस्कुराए रह भी नहीं पाया। मतलब जब मैं मुस्कुरा रहा था अपनी आकर्षक अंदाज में, तो वह भी बिना मुस्कुराए रह नहीं पाया। इस ढंग का चोर है, समझो कितना बेहतरीन चोर है, शातिर चोर जिसे कहते हैं, ठीक है। किस ढंग से किसी का विश्वास जीत करके किसी को धोखा देना, इससे बेहतर कोई नहीं जान सकता था प्यारे बच्चों। तो ये हो गया। आगे चलते हैं, तीसरे पैराग्राफ में चलते हैं प्यारे बच्चों। और तीसरे पैराग्राफ में चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-10 के सभी बच्चों में शेयर अवश्य करेंगे। ये आपकी जिम्मेदारी है प्यारे बच्चों, जो भी आपके स्कूल के हों, कोचिंग के हों, क्लास के हों, कहीं के भी हों, सभी बच्चों में शेयर अवश्य करोगे आप सभी लोग, सभी लोग सभी बच्चों में शेयर अवश्य करोगे, ये आपकी जिम्मेदारी है प्यारे बच्चों, ठीक है। शेयर करना आप सभी की जिम्मेदारी है, ठीक। आगे चलें, चलो Class-10 के सभी बच्चों में वीडियो पहुंच जाना चाहिए, ये आपकी जिम्मेदारी है, ऐसा उम्मीद आपसे करते हैं। और वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होगे तो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। चलो तीसरे पैराग्राफ में चलते हैं प्यारे बच्चों। तीसरा पैराग्राफ कहाँ से शुरू होता है? लेटर से।
Later he patted, later means उसके बाद, ही पैटेड, पैटेड मीन्स होता है थपथपाना, उसने क्या किया, थपथपाया। Me on the head means मेरे सर पर, उसने मेरे सर को क्या किया, थपथपाया, मीन्स मेरे सर पर अपना हाथ रख करके थपथपाया। एंड सेड और कहा, नेवर माइंड मीन्स इसका बुरा मत मानो, जो मैंने तुम्हें कह दिया यहाँ से चले जाने के लिए, इसका बुरा मत मानो। He had teach me to cook, वह मुझे सिखाएगा, टीच मीन्स सिखाना, टू कुक मीन्स भोजन बनाना, वह मुझे भोजन बनाना सिखाएगा, मीन्स खाना बनाना वह मुझे क्या कर देगा, सिखाएगा। तो इस प्रकार से देखो रुक गया, किस ढंग से देखो बेवकूफ़ बना करके उसे रुक गया कि वह कह रहा है कि वह आकर के मेरे सर पे थपथपाया और कहता है कि मैं भोजन बनाना तुम्हें सिखा दूंगा। ही आल्सो टॉट मी, उसने मुझे यह भी सिखाया, टॉट मीन सिखाना, टीच का सेकंड फॉर्म टॉट है। ही आल्सो टॉट, उसने यह भी मुझे सिखाया, to write my name means अपने नाम को लिखना सिखाया, मीन्स अपने नाम को कैसे लिख सकते हैं उसने मुझे यह भी सिखाया। एंड सेड और कहा, ही वुड सून, वह जल्दी ही, टीच मी मुझे सिखा देगा, to write whole sentence means पूरा वाक्य लिखना। उसने कहा कि मैं जल्दी ही तुम्हें पूरा वाक्य लिखना क्या कर दूंगा, सिखा दूंगा। देखो वह व्यक्ति कितना अच्छा है कि यह तो चोर है, लेकिन वह देखो उसे बिना स्वार्थ के सब कुछ सिखा रहा, उसका नाम लिखना सिखा दिया, पूरा वाक्य लिखना सिखा देगा, ऐसा कह रहा है। And to add numbers, add means जोड़ना, नंबर्स मीन्स गिनतियों को, और मुझे गिनतियों को जोड़ना भी सिखा देगा। उसने कहा कि मैं तुम्हें वाक्य लिखना भी सिखा दूंगा और गिनतियों को जोड़ना भी सिखा दूंगा। I was grateful, मैं कृतज्ञ था। ग्रेटफुल मीन्स किसी के एहसानों के नीचे दबे हुए होना, उसे कहते हैं ग्रेटफुल। मैं क्या था, कृतज्ञ था। I knew, मैं जानता था, that once I could write, यदि एक बार मैं लिखना सीख गया, like an educated man, educated means एक पढ़े लिखे मैन मीन्स व्यक्ति, एक पढ़े लिखे व्यक्ति के समान यदि मैं लिखना सीख गया, there would be no limit, तब कोई उसकी लिमिट नहीं होगी, to what I could achieve, मैं जो अचीव मीन्स प्राप्त करूँगा, तब उसकी कोई लिमिट नहीं होगी मैं जो प्राप्त करूँगा। मैं एक बार यदि लिखना पढ़ना सीख गया तो उसकी कोई लिमिट नहीं होगी जो मैं क्या करूँगा, प्राप्त करूँगा। ठीक है, तो क्या प्राप्त करूँगा यहाँ कहने का संदर्भ क्या होगा, मीन्स प्राप्त करने के संदर्भ होगा, मीन्स मैं बहुत पैसा कमा सकता हूँ, बहुत कुछ कर सकता हूँ यदि मैंने एक बार लिखना पढ़ना सीख गया। तो ऐसा कौन सोचता है, ऐसा हरि सिंह सोचता है जो पंद्रह वर्ष का चोर है। आगे चलते हैं प्यारे बच्चों, आगे देखते हैं क्या है। इट वाज क्वाइट प्लीजेंट, यह बहुत सुखद था, वर्किंग फॉर अनिल मीन्स कार्य करना, फॉर अनिल मीन्स अनिल के लिए, अनिल के लिए कार्य करना बहुत सुखद था, मीन्स अनिल के पास उसे काम करने में कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। इट वाज क्वाइट प्लीजेंट, यह बिल्कुल सुखद था, फॉर अनिल मीन्स अनिल के लिए उसे काम करना बिल्कुल सुखद था।
I made the tea in the morning, मैं सुबह में उसकी चाय बनाता था। I made बनाता था, the tea means चाय को, इन दी मॉर्निंग मीन्स सुबह में, मैं सुबह में चाय बनाता था। And then would take my take क्या है, take my time buying the day's supplies. अब ध्यान देना, and then would take my, और फिर मैं चला जाता था कहाँ, बाइंग मीन्स खरीदने के लिए, the day's supplies supplies means आपूर्ति सामान, मीन्स दिन के सामान को खरीदने के लिए, मीन्स सब्जी में या फिर कुछ सामान सामग्री जो लाना होता है दाल वाल, मीन्स फिर मैं कहाँ चला जाता था, दिन की सामग्रियों को खरीदने के लिए चला जाता था। पहले तो सुबह की चाय बनाता था, फिर उसके बाद दिन की सामग्रियों को खरीदने के लिए क्या कर जाता था, चला जाता था। यूजुअली मीन्स प्रायः, मेकिंग अ प्रॉफिट मीन्स मैं लाभ कमा लेता था, of about a rupee a day, means एक दिन में एक रुपये तो बचा ही लेता था। मीन्स उस सब्जी उब्जी खरीदने में जो सामान वामान लेने जाता था उसमें एक रुपये तो बचा ही लेता था। ए प्रॉफिट मीन्स होता है लाभ कमाना, और रुपी मीन्स एक रुपये का, एक रुपये का तो मैं लाभ कमा ही लेता था। ऐसा कौन कह रहा है प्यारे बच्चों? ऐसा जो है हरि सिंह कह रहा है, वो पंद्रह वर्ष का चोर कह रहा है कि मैं जब मैं इसकी सब्जी सामान लेने जाता था तो एक रुपये तो मैं प्रॉफिट में लाभ में बचा ही लेता था। I think मैं सोचता हूँ, ही न्यू वह जानता था, मीन्स जहाँ तक मैं सोचता हूँ कि हरि जो है अनिल इसे जानता था कि मैं एक रुपये बचा रहा हूँ। I made a little money, वह जानता था कि मैं जो है क्या कर रहा हूँ, थोड़ा बहुत पैसा बचा रहा हूँ। दिस वे मीन्स इस तरीके से, वह जानता था कि इस तरीके से मैं थोड़ा बहुत पैसे बचा रहा हूँ। But he did not seem to mind, लेकिन ऐसा प्रतीत नहीं हुआ कि उसे बुरा लग रहा हो। मीन्स उसने इस बात को बिल्कुल ध्यान ही नहीं दिया। मीन्स मैं एक दो रुपए जो बचा लेता था जब सामान खरीदने जाता था, वह ये बात जानता भी था कि एक दो रुपये बचा लेता है, लेकिन फिर भी उसने कुछ बोला नहीं, एकदम बिल्कुल नहीं बोला। तो प्यारे बच्चों देखो कितना अच्छा व्यक्ति है अनिल, कितना उसके ऊपर भरोसा कर रहा है, टूट करके भरोसा करना, ठीक है। तो यही होता है किसी के ऊपर टूट करके भरोसा करना, ठीक है। तो जैसे कहते हैं ना, चाहे चाहे हैं तो, तो तुझसे वफा करेंगे, निभाएंगे वफा, तो वही बात है यहाँ पर प्यारे बच्चों। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो पैराग्राफ नंबर आपका चौथे में आ जाते हैं। आप लोग अपनी किताब खोल करके पैराग्राफ नंबर चार में आ जाइए प्यारे बच्चों। देखते हैं पैराग्राफ नंबर चार में क्या है। और थोड़ा सा लंबा वीडियो जा रहा है तो आप लोग बिल्कुल परेशान न होइए, क्योंकि एकदम बेहतरीन ढंग से एक एक वर्ड की मीनिंग बताते हुए चल रहे हैं, तो थोड़ा सा लंबा होगा, उससे आप लोग बिल्कुल परेशान ना हो प्यारे बच्चों। चलो, अनिल मेड मनी, अनिल पैसे कमाता था by fits and starts. Fits, fits and starts means प्यारे बच्चों क्या होता है, means fits and start means होता है बीच बीच में रुक रुक करके। मीन्स अनिल लगातार पैसे नहीं कमाता था, बीच बीच में रुक रुक करके पैसा कमाता था। जैसे आज कमा लिया, फिर हो सकता हो चार दिन ना कमाए, तो अनिल बीच में रुक रुक करके पैसा कमाने वाला व्यक्ति था। मीन्स नियमित रूप से वह पैसा कमाने वाला नहीं था।
By and fits and starts means होता है रुक रुक करके बीच में, रुक रुक करके बीच में पैसा कमाने वाला व्यक्ति अनिल था। He would borrow one week, वह एक सप्ताह तो उधार ले लेता था। He would बारो, वह उधार लेता था, वन वीक मीन्स एक सप्ताह, वह एक सप्ताह तो उधार ही ले लेता था। स्पेंड द नेक्स्ट, और अगले सप्ताह में उसे क्या कर देता था, खर्चा कर देता था। मीन्स एक सप्ताह उधार ले लेता था और अगले सप्ताह में क्या कर देता था, उसे खर्चा कर लेता था। स्पेंड दी नेक्स्ट, और अगले सप्ताह में उसे क्या कर लेता था, ठीक है, कहाँ, हाँ, लेंड दी नेक्स्ट, ठीक है, इसमें एक, एक मिनट, एक मिनट, आपकी बुक में कुछ दिया है इसमें, he would borrow one week lend the next week, next the week means वह एक सप्ताह क्या कर लेता था, ले लेता था, अगले सप्ताह खर्चा कर देता था। स्पेंड मीन्स होता है खर्चा करना, इसमें लेंड दिया हुआ है, लेंड दी नेक्स्ट मीन्स अगले सप्ताह लेना, इसमें हो जाएगा, ठीक है। वह एक सप्ताह तो उधार लेता था, इसमें लेंड मीन्स उधार होगा, इस पैराग्राफ के अकॉर्डिंग लेंड होगा, लेकिन इसमें जो आपकी किताब में दिया है स्पेंड दिया हुआ है, तो हालांकि लेंड ही होगा क्योंकि वह बारो लेंड एक ही मीनिंग होती है, तो यहाँ पर होगा स्पेंड ही होगा। स्पेंड दी नेक्स्ट मीन्स अगले सप्ताह में उसे खर्चा कर देता था। आगे प्यारे बच्चों चलो, ही केप्ट वरीइंग, वह चिंतित रहता था, अबाउट हिज नेक्स्ट चेक, अगले चेक के बारे में वह चिंतित रहता था। अब चेक क्या होता है प्यारे बच्चों, जो पैसा मिलता है वो चेक के रूप में अगर मिले तो मीन्स जैसे 2000 का चेक मिला है तो चेक जा करके बैंक से भजा लेंगे, हम चेक दे देंगे तो हमें 2000 रुपये मिल जाएगा। तो वही कह रहा है कि आई ही केप्ट वरीइंग, वह परेशान रहता था, चिंतित रहता था। वरीइंग मीन्स चिंतित होना, वह चिंतित होता था हिज नेक्स्ट चेक, अगले चेक के लिए, वह अगले चेक के लिए अपने चिंतित रहता था। But as soon as it arrived, लेकिन जैसे ही वह आ जाता था, अराइव्ड मीन्स आना या पहुंचना, जैसे ही या मिल जाना यहाँ कहेंगे, जैसे ही उसे वह चेक मिल जाता था, ही वुड गो आउट, वह बाहर जाता था, एंड सेलिब्रेट, सेलिब्रेट मीन्स होता है जश्न मनाना, वह बाहर जाता था और जश्न मनाता था। मीन्स जब उसे पैसे मिल जाते थे तो वह बाहर जाता था और क्या करता था, जश्न मनाता था। इट सीम्स, ऐसा प्रतीत होता था, ही रोट फॉर मैगजीन्स, वह मैगजीन के लिए लिखता था, मीन्स पत्रिकाओं, मैगजीन मीन्स होता है पत्रिका, ऐसा प्रतीत होता था कि वह पत्रिकाओं के लिए लिखता था। अ क्वियर, क्वियर मीन्स होता है विचित्र, एक विचित्र वे मीन्स तरीका, टू मेक लिविंग मीन्स आजीविका चलाने के लिए, यह एक विचित्र तरीका था आजीविका चलाने के लिए। वह कह रहा है कि यह एक विचित्र तरीका था किस लिए, आजीविका चलाने के लिए। वन इवनिंग, एक शाम, ही के केम होम, वह घर पर आया। एक शाम वह घर आया with a small bundle of notes. आप देखो इसका, उसके हाथ में एक छोटा बंडल था, ऑफ नोट्स मीन्स पैसों का, उसके हाथ में एक छोटा बंडल था पैसों का। मीन्स वन इवनिंग, एक शाम ही केम, वह आया, होम मीन्स घर, with a small bundle of notes means एक पैसे के नोट्स के साथ, एक पैसे के बंडल के नोट्स के साथ वह क्या आया, घर आया। सेइंग कहते हुए, he had just sold a book, उसने एक किताब को बेचा है, टू अ पब्लिशर मीन्स एक पब्लिशर को। उसने यह बात कहा कि उसने एक पब्लिशर को क्या किया हुआ है, एक बुक, एक पुस्तक को क्या किया हुआ है, बेचा हुआ है। पब्लिशर मीन्स होता है प्रकाशक, जो पुस्तक को प्रकाशित करते हैं उन्हें पब्लिशर बोलते हैं। तो उसने कहा कि हमने एक पुस्तक को बेचा है, किसको, प्रकाशक को, पब्लिशर को एक बुक हमने बेचा हुआ है। एट नाइट, उस रात्रि को, आई सा मैंने देखा, ही मीन्स उसे, टक मीन्स रखते हुए, छिपाते हुए, ठूसते हुए कह सकते हो या डालते हुए कह सकते हो, टक दी मनी पैसे को डालते हुए, अंडर मीन्स नीचे, दी मैट्रेस मीन्स गद्दे, गद्दे के नीचे मैंने पैसे को डालते हुए उस रात्रि को मैंने देख लिया। अनिलवा जब पैसवा का डाल रहा था, रख रहा था, कहाँ, गद्दवा के नीचवा जब रख रहा था, तो मैंने देख लिया था। ये कौन देख लिया है, ये चोरवा पंद्रह वर्ष का देख लिया है, मीन्स हरि सिंह देख लिया, कह रहा है कि मैंने देख लिया था कि वो अपने गद्दे के नीचे क्या कर रहा है, पैसे को चुरा करके रख रहा है। तो प्यारे बच्चों अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या है। आई हैड बीन वर्किंग, मैं कार्य कर रहा था, फॉर अनिल, अनिल के लिए, for almost a month means लगभग एक महीने से, मैं अनिल के लिए लगभग एक महीने से क्या कर रहा था, काम कर रहा था। एंड और apart from cheating on the shopping means ये जो दुकानदारी में, शॉपिंग मीन्स दुकानदारी, ये जो सामान खरीदने जाता था, सामान अपार्ट मीन्स के अतिरिक्त, अपार्ट मीन्स होता है के अतिरिक्त, फ्रॉम मीन्स से, cheating on the shopping means इस दुकानदारी में, इस सामान खरीदने में जो चोरी कर लेता था उसके अतिरिक्त, हैड नॉट डन एनीथिंग, मैंने कुछ नहीं किया था, in line of work means अपने कार्य में, मीन्स जो चोरी मैं करता था केवल जो शॉपिंग करने के लिए जब हम सामान खरीदने के लिए जाते थे तभी चोरी करता था, और उसके अलावा मैंने अभी तक कभी चोरी नहीं किया है। वही कह रहा है I had done anything in my, I had not done anything in in my line of work, मैंने कुछ नहीं गलत किया था, मैंने कुछ नहीं गलत किया था उस चोरी के सिवा। चोरी कहाँ करता था, मैं, मैं बचाता कहाँ था, जो सब्जी खरीदने जाता था तो कुछ मीन्स जो सामान खरीदने जाता था उसमें जो कुछ बच जाता था उसके चोरी के सिवा, उसके बचाने के सिवा और मैंने कुछ भी गलत नहीं किया था।
I had every opportunity, मेरे पास प्रत्येक अवसर था, फॉर डूइंग सो मीन्स ऐसा करने के लिए, ऐसा करने के लिए मेरे पास बहुत सारे अवसर थे। अपॉर्चुनिटी में तो मीन्स होता है अवसर, ऐसा करने के लिए मेरे पास बहुत सारे अवसर थे। Anil had given me, Anil मुझे एक चाबी दे दिया था, गिवन मी अ की मीन्स एक चाबी दे दिया था, टू दी डोर मीन्स दरवाजे का, दरवाजे का अनिल मुझे एक चाबी दे दिया था। एंड I could come, और मैं आ सकता था, एंड गो जा सकता था, एज I please जैसा मेरा मन करे, प्लीज मीन्स खुश होना, प्रसन्न होना, जब मैं जैसा मैं मेरा प्रसन्न हो, जैसा मैं प्रसन्न होता था मीन्स आने जाने में जैसे प्रसन्न होता था वैसे मैं आ जा सकता था। इसका मतलब क्या हो जाएगा, मैं आने जाने के लिए स्वतंत्र था, मीन्स मैं किसी भी टाइम आ जा सकता था, जब मेरा मन कहे मैं आ सकता था, क्योंकि मेरे पास भी चाबी थी, घर की चाबी, दरवाजे की चाबी, डोर की चाबी, अलमारी की चाबी, सब कुछ मेरे पास भी चाबी थी जो अनिल के पास थी। तो इसलिए मैं किसी भी टाइम पे क्या कर सकता था, आ सकता था और जा सकता था। तो वही बात यहाँ पर कह रहा है कि मेरे पास बहुत सारे अवसर थे, क्योंकि मेरे पास चाबी थी, तो हम अगर चाहे होते तो चोरी करके वैसे भाग गए होते, वही कह रहा है, ठीक है। He was the most trusting person, वह मोस्ट मीन्स होता है सबसे अधिक, वह सबसे अधिक विश्वास करने वाला व्यक्ति था। I had ever met, जितने लोगों से अभी तक मैंने मिला है। वह पंद्रह वर्ष का व्यक्ति बच्चा कह रहा है कि मैं जितने लोगों से अभी तक मिला हुआ हूँ वह सबसे अधिक विश्वास करने वाला व्यक्ति था। मीन्स यह जो अनिल था सबसे अधिक विश्वास करने वाला व्यक्ति था। यही होता है, अगर आप किसी को ऊपर इतना ज़्यादा विश्वास कर रहे हैं ना, तो सामने वाला अगर चोरी करना भी चाहे ना तब भी नहीं कर पाएगा। एक बार तो ज़रूर सोचेगा कि सामने वाला इतना मुझे मेरे ऊपर भरोसा कर रहा है तो उसके भरोसे को क्यों तोड़ें, एक बार तो ज़रूर सोचेगा। अगर चोरी कर भी लिया, ज़िंदगी भर उसे मलाल रहेगा, मैंने उस इंसान को धोखा दिया है जिसने मेरे साथ बहुत अच्छे से किया हुआ है, मेरे साथ कोई गलत काम नहीं किया है, मैंने उस इंसान को धोखा दिया है। ये बात तो उसके दिमाग में ज़िंदगी भर रहेगी। तो इसीलिए जो इंसान किसी के साथ टूट करके विश्वास करता है ना, वो तो ख़त्म नहीं होगा अगर इसका विश्वास टूटेगा, वो तो दूसरे के ऊपर, इंसान के ऊपर फिर से भरोसा नहीं करेगा, बस इतना करेगा। लेकिन जिस इंसान, जो इंसान किया रहेगा ना, उसके भरोसे को तोड़ा रहेगा ना, पूरे लाइफ टाइम, पूरी ज़िंदगी भर उसे याद रहेगा कि मैंने गलत किया था। तो वही है प्यारे बच्चों, आगे देखते हैं आगे क्या है, आगे की कहानी प्यारे बच्चों देखते हैं। आगे के इससे कहाँ शुरू होता है, एंड that is why से शुरू करते हैं प्यारे बच्चों, एंड that is why से शुरू करते हैं प्यारे बच्चों। आगे चलते हैं, आप लोग थोड़ा सा पानी वानी पी लीजिए, पानी वानी लेके बैठिए, ठीक है। हमें तो दो तीन घंटा चार घंटा लेक्चर देना हो कोई दिक्कत नहीं, हम तो बोलते रहते हैं, ठीक है। ये आपकी क्लास बीच में रोक नहीं, पॉज करके नहीं बता बना रहे हैं, एक ही बार बैठते हैं, दो घंटा ढाई घंटा तीन घंटा पाँच घंटा छः घंटा। अभी तो आपकी last exam time marathon class लेंगे तो बारह बारह घंटे की मैराथन क्लास लेंगे, तो लगातार बैठ के बना देते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती मुझे। लेकिन आप लोग अभी छोटे बच्चे हो तो आप लोग पानी वानी लेकर के आराम से बैठो पूरी क्लास को, तब एकदम बढ़िया से पढ़ते हुए ख़त्म करो प्यारे बच्चों। चलो आगे आगे चलो। एंड that is why, और हाँ जो बच्चे नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-10 के सभी बच्चों में शेयर अवश्य करेंगे। चलो, एंड दैट इज़ वाई, और इसलिए इट वाज सो डिफ़िकल्ट, यह अत्यधिक मुश्किल हो गया, टू रॉब ही मीन्स उसे लूटना, इसलिए यह बहुत मुश्किल हो गया उसे लूटना, क्योंकि वह इतना मेरे ऊपर ट्रस्ट कर रहा था, भरोसा हो कर रहा था, इसलिए मुश्किल हो गया कि उसे लूटना, उस व्यक्ति को लूटना इसलिए क्या हो गया, मुश्किल हो गया, क्योंकि बिना स्वार्थ वह चाह रहा था इसे, बिना स्वार्थ इसके लिए वफा कर रहा था। जब इंसान बिना स्वार्थ वफा करे तो स-, जाहिर सी बात है कि सामने वाले को हो ही जाएगा कि लूट नहीं पाएगा। तो वही करा, दैट इज़ वाई मीन्स इसी कारण, it was so difficult, difficult means मुश्किल होना, या बहुत मुश्किल हो गया, टू रॉब ही मीन्स उसे लूटना। आगे चलते हैं। इट इज़ इजी, यह आसान होता है, टू रॉब मीन्स लूटना, अ ग्रीडी मीन्स एक ग्रीडी मैन मीन्स एक लालची व्यक्ति, ग्रीडी मैन, ग्रीडी मीन्स लालची, मैन मीन्स व्यक्ति, एक लालची व्यक्ति को लूटना आसान होता है। मीन्स देखो अच्छी वाली बात बता रहा है, एक लालची व्यक्ति को लूटना आसान होता है because he can afford to be robbed, क्योंकि वह अफोर्ड मीन्स सहन कर सकना, वह सहन कर लेगा, टू बी रॉब्ड मीन्स लूटा हु-, लूटा हुआ, अपने आप को लूटे हुए हो करके भी वह सहन कर सकता है एक लालची व्यक्ति। बट इट इज़ डिफ़िकल्ट, या लेकिन मुश्किल है, to rob a careless man, एक लापरवाह व्यक्ति को लूटना, एक लापरवाह व्यक्ति को लूटना मुश्किल है। समटाइम्स कभी-कभी, he does not even notice, वह उसे ध्यान भी नहीं दे पाता है, ही हैड बीन रॉब्ड, कभी-कभी तो वह अपने आप को ध्यान भी नहीं दे पाता है कि वह लूटा गया है। मीन्स वह कह रहा है कि कभी-कभी वह ध्यान भी नहीं दे पाता है एक लापरवाह व्यक्ति की वह लूटा गया है। And that takes all the pleasure out of the work, और यही तो जो है सारा काम बिगाड़ देता है। एंड दैट टेक्स, और यही ले लेता है, छीन लेता है, दी प्लीजर आनंद को, out of the work means इस कार्य का, मीन्स ये कार्य चोरी करने का आनंद ही चला जाता है, ये कार्य जो है चोरी करने का आनंद ही चला जाता है इस कार्य की वजह से। मीन्स उसे पता ही नहीं चल जा, चल पाता है कि उसे लूटा जा रहा है, नहीं लूटा जा रहा है, उसे फर्क ही नहीं पड़ रहा है, तो मज़ा कहाँ काम में आएगा। अगर आपको एहसास होगा कि हम लूटे जा रहे हैं उसके बाद तब मज़ा आएगा ना, उसे लूटोगे तो। वही कह रहा है कि इसलिए चोरी करने का सारा मज़ा ही क्या हो गया, समाप्त हो जाता है, क्योंकि सामने वाला कोई रिस्पॉन्स ही नहीं कर रहा है, उसे भरोसा ही नहीं कोई उसे लूट सकता है। तो इस प्रकार से कह रहा है कि इस प्रकार सारा काम, काम का आनंद ही चला जाता है। आगे देखते हैं।
वेल, ठीक है, it is time I did some real work, अब यह समय है जब मैं कुछ वास्तविक काम करूंगा। रियल मीन्स वास्तविक, वर्क मीन्स काम। अब यह समय है जब मैं वास्तविक कुछ काम करूंगा। I told my self, मैंने स्वयं से अपने आप से कहा, मैंने अपने आप से कहा कि यह वह समय है कि जब मैं कुछ वास्तविक काम करूंगा। I am out of practice, मैं बहुत दिन से प्रैक्टिस नहीं कर रहा था, मतलब चोरियां नहीं कर रहा था। प्रैक्टिस में से अभ्यास करना, अभ्यास करना, वो चोरवा कौन सा अभ्यास करेगा, चोरियां करने का अभ्यास करेगा ना, वही कर रहा है। I am out of practice means कई दिनों से मैं अभ्यास नहीं कर रहा था, अर्थात चोरी नहीं कर रहा था। And if I don't take the money, यदि मैं इन सभी पैसों को नहीं लूँगा, don't take the money means यदि मैं इन पैसों को नहीं लेता हूँ, he will only waste it, वह केवल इसे बर्बाद कर देगा। वेस्ट मीन्स खराब कर देना, बर्बाद करने देना। यदि मैं इन सभी पैसों को नहीं लूँगा तो वह इन पैसों को बर्बाद कर देगा। ऑन his friends, किसमें, अपने दोस्तों में, अपने दोस्तों में वह इस पैसों के क्या कर देगा, बर्बाद कर देगा, ख़त्म कर देगा। ऐसा जो है, जो है हरि सिंह वह चोर सोचता है। एंड आफ्टर ऑल, इन सब के अलावा, he does not pay even, he does not even pay me. यहाँ तक मान लो ठीक है, इन, इन सारी वजहों को हो सकता हूँ मैं चोरी न करता, लेकिन यहाँ तक ये भी तो बात सही है कि उसने मुझे वेतन नहीं दिया है। बट आफ्टर ऑल, इन सब के अलावा, he doesn't even pay me, वह उसने मुझे वेतन भी नहीं दिया है, मीन्स मुझे कोई सैलरी भी नहीं दिया है एक महीने का, तो इसलिए मैं चोरी कर ही लेता हूँ। वो सोचता है कि इसको मैं चोरी कर ही लेता हूँ। तो ये हो गया पैराग्राफ नंबर पाँच प्यारे बच्चों। उम्मीद करते हैं आपको कोई दिक्कत नहीं हुई होगी, ठीक है, कहीं कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि एकदम आसान शब्दों में धीरे धीरे चल रहे हैं प्यारे बच्चों, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है, एकदम मस्ती के साथ आपको पढ़ा रहे हैं, इसलिए आप लोग अच्छे से पढ़ो प्यारे बच्चों। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, Anil was as sleep. Anil क्या कर रहा था, एज एज स्लीप मीन सोना, सोना, सो रहा था। अनिल क्या कर रहा था प्यारे बच्चों, सो रहा था। अब अनिल सो रहा है तो देखो क्या हो होगा फिर जो है, अनिल सो रहा है तो अब ये चोरी करने का प्लान बना लिया है, तो देखो क्या, क्या होता है फिर जो है। चलो, Anil was as sleep, Anil सो रहा था। अब बीम, बीम मीन्स होता है किरण, बीम मीन्स होता है किरण, किरण मीन्स प्रकाश की पुंज। अब किरण मीन्स मत समझना कोनो लड़की का नाम ले रहे हैं हम किरण, ठीक है, किरण मीन्स प्रकाश की पुंज। अनी हाँ, अ बीम ऑफ मूनलाइट, किसकी, मूनलाइट मीन्स चंद्रमा के प्रकाश की किरण। स्टेप्ड ओवर मीन्स पड़ रही थी, ऑन the balcony, balcony के ऊपर से चंद्रमा की किरण पड़ रही थी, and fell on the bed, और बिस्तर पे जाके गिर रही थी। मीन्स चांदनी रात की जो प्रकाश है, चांदनी की किरण है ना, वो बालकनी से होते हुए उसके बेड पर जाके गिर रही थी। किसके बेड पे, उस अनिल के बेड पे जाकर के प्यारे बच्चों क्या कर रही थी, गिर रही थी।
I sat up on the floor, sat up means होता है उठना। I sat up on the floor, मैं फर्श पर उठा हुआ था, मीन्स मैं फर्श पर क्या था, बैठा हुआ था। मीन्स उठा हुआ होना मीन्स बैठा हुआ हूँ, मैं फर्श पर क्या था, बैठा हुआ था। कंसिडरिंग विचार कर रहा था, दी सिचुएशन मीन्स स्थिति के बारे में, और इस स्थिति के बारे में क्या कर रहा था, विचार कर रहा था। मीन्स कैसे मुझे चोरी करना है, कैसे भागना है, यही सारी चीज़ों के बारे में वह क्या कर रहा था, विचार कर रहा था। आगे देखते हैं, if I took the money, यदि मैं पैसे को ले लेता हूँ, I could catch, मैं पकड़ सकता हूँ टेन थर्टी एक्सप्रेस टू लखनऊ, जो साढ़े दस बजे लखनऊ के लिए एक्सप्रेस ट्रेन जाती है, हम उसको पकड़ सकता हूँ। वह लड़का कह रहा है पंद्रह वर्ष का कि जो टेन थर्टी ट्रेन जाती है जो है लखनऊ के लिए, मैं उस ट्रेन को कैच कर सकता हूँ, मीन्स पकड़ सकता हूँ। Slipping out of the blanket, slipping means क्या होता है, बाहर निकलना। Slipping out of the blanket means अपने कंबल में से बाहर निकलते हुए। स्लीपिंग आउट मीन्स होता है बाहर निकलना, out of the blanket means अपने कंबल, अपने कंबल में से बाहर निकलते हुए, ब्लैंकेट मीन्स कंबल, अपने कंबल में से बाहर निकलते हुए। I crept up, I crept up to the bed, crept up प्यारे बच्चों दिया हुआ है। I crept up to the bed में मीन्स बेड के नज़दीक गया, मीन्स मैं बेड के पास में, क्रेप्ट मीन्स होता है सरक करके जाना, क्रेप्ट मीन्स होता है सरक करके जाना, और जब सरक के जाएंगे तो आवाज़ नहीं आएगी, मीन्स शांति से। I crept up to the bed means सरक करके धीरे से शांति से मैं बेड तक गया। अनिल वाज स्लीपिंग, अनिल सो रहा था, पीसफुली मीन्स एकदम शांति से, अनिल एकदम शांति से क्या कर रहा था प्यारे बच्चों, सो रहा था। His face was clear, उसका चेहरा कैसा था, क्लियर मीन्स एकदम स्वच्छ चेहरा, चेहरा था, एकदम साफ सुथरा, उस पर कुछ कोनो टेंशन नहीं था, नहीं था, एकदम साफ चेहरा था। एंड अनलाइंड, अनलाइंड मीन्स होता है तनावहीन, मीन्स कोई टेंशन ना होना, मीन्स और उसका चेहरा तनाव मुक्त था, अनलाइंड मीन्स तनाव मुक्त, तनाव मुक्त था। Even I had more marks, यहाँ तक कि मार्क्स मीन्स निशान, मेरे चेहरे पर अधिक निशान थे, ऑन my face means मेरे चेहरे पर, यहाँ तक कि मेरे चेहरे पर अधिक निशान थे। Though mine were mostly scars, और जो मेरे निशान थे वो बहुत ज़्यादा वाले क्या थे, स्कैर्स मीन्स धब्बे वाले थे। और धब्बे कैसे पड़े हैं, क्योंकि चोरी करेगा तो कहीं ना कहीं पकड़ा जाएगा, पीटा जाएगा, हो सकता हो किसी और नाखून लग गया होगा, कुछ भी लग गया होगा चेहरे पर। वही कह रहा है कि मेरे चेहरे पर जो है चोट लगने वाले धब्बे थे, मीन्स मेरे चेहरे पर बहुत सारे निशान थे और चोट लगने वाले धब्बे थे सारे, ठीक है। आप क्योंकि चोरी करने में तो कभी कभी पकड़े जाओगे तो फिर चेहरों पे दनादन लोग मारते हैं ना, पकड़े जाने पे कहाँ मारेंगे, पीठ उठ तो मारते ही हैं और चेहरों पर दनादन मारते लगते हैं, ठीक है, वही बात है। आगे चलो प्यारे बच्चों, इसमें आगे देखते हैं, हाँ आगे देखते हैं। My hand slide under the mattress, my hand means मेरा हाथ, स्लाइड मीन्स डाले, अंडर मीन्स नीचे, दी मैट्रेस मीन्स उस गद्दे के। मैंने अपने हाथ को उस गद्दे के नीचे डाला। सर्चिंग तलाश करती हुई, फॉर the notes means नोटों का, मीन्स पैसे को तलाश करते हुए मैंने अपने हाथों को गद्दे के नीचे डाला। When I found them, जब मैंने उसे पा लिया, मीन्स नोटों को जब मैंने पा लिया, आई ड्रू देम आउट, मैंने बाहर निकाल लिया, विदाउट अ साउंड मीन्स बिना आवाज़ के। मैंने अपने हाथ को बिना आवाज़ के क्या कर लिया, बाहर निकाल लिया, मीन्स अपने हाथ में पैसे ले लिया और उस पैसे को लेकर के मैंने बिना आवाज़ के अपने हाथों को क्या कर लिया प्यारे बच्चों, बाहर निकाल लिया। Anil sighed, sighed, sighed means होता है आहें भरना, साइड मीन्स होता है आहें भरना। Anil sighed in his sleep, Anil अपने स्लीप में सोते हुए उसने क्या किया, आहें भरा। And turned on his side, और उसने करवटें बदली, आहें भरी अनिल ने और उसने क्या किया, करवटें बदली। टूवर्ड्स मी मीन्स मेरे तरफ, और उसने मेरे तरफ प्यारे बच्चों क्या की, करवटें बदली। मेरे तरफ कौन करवटें बदली है, अनिल ने मेरे तरफ क्या किया हुआ है, करवटें बदला हुआ है। When I found them, जब मैंने उसे पाया, सॉरी सॉरी छूट गया, I was startled, और जब मेरी तरफ उसने करवटें बदली तो I was startled, मैं क्या रह गया, भौचक्का सा रह गया। स्टार्टल्ड मीन्स होता है भौचक्का सा रहना, भौचक्का हो जाना, अचंभित हो जाना। I was startled, मैं भौचक्का सा हो गया। एंड क्विकली, और जल्दी से, क्राउल्ड, क्राउल्ड मीन्स होता है खिसक करके जाना, सरक करके जाना, नीचे छिप करके जाना। एंड क्राउल्ड, और सरक करके, रेंग करके जाना। Out of the room means उस कमरे के बाहर, और मैं सरक करके तेज़ी से कमरे के बाहर चला गया। जैसे मुझे लगा कि अनिल मेरी तरफ देख रहा है नींद में ही, तो मैं तुरंत सरक करके, मैं तो पहले तो भौचक्का रह गया, स्टार्टर हो गया, स्टार्टल्ड हो गया, मीन्स भौचक्का हो गया। उसके बाद मैं सरक करके क्या किया, तुरंत जो है कमरे के बाहर निकल गया। तो प्यारे बच्चों, ये छठा पैराग्राफ था। अब हम लोग बढ़ेंगे सातवें पैराग्राफ की तरफ।
अब जल्दी से सातवें पैराग्राफ की तरफ पढ़ेंगे, तीन चार पैराग्राफ और है, जल्दी से ख़त्म हो जाएगा प्यारे बच्चों। बस आप लोग जो भी हैं अभी नए चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-10 के सभी बच्चों में शेयर करेंगे। प्यारे बच्चों आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, दो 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 ढाई ढाई घंटा की लगातार क्लास लेते हैं, इतनी मेहनत लगती है। तो प्यारे बच्चों आपकी भी जिम्मेदारी होती है ना कि सभी बच्चों को जोड़ना ना। मेरा जो लक्ष्य है सभी बच्चों का जिससे फ़ायदा हो सके, तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पढ़ा रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो इसलिए प्यारे बच्चों आपकी जो जिम्मेदारी है उस जिम्मेदारी को निभाना, अपने क्लास कोचिंग कहीं की भी हो सभी बच्चों में बताना इस चैनल के बारे में, ठीक है। सभी बच्चों को इस चैनल के माध्यम से जोड़ना और हम आपसे वादा करते हैं कि एकदम बेहतरीन मैटर देंगे, उससे बेहतर कोई नहीं दे सकता है। मुझसे बेहतर इतना भरोसा रखते हैं कि मुझसे बेहतर कोई नहीं दे सकता है। तो आप लोग भरोसा रखना कि आपके जो सर आपके साथ पूरी ईमानदारी के साथ रहेंगे, ठीक है। चलो प्यारे बच्चों, साथ हैं, ऐसे नहीं आपको प्यारे बच्चे कहते हैं, ठीक है, आपसे दिल से रिश्ता जुड़ा हुआ है, दिल से लगाव है, इसलिए आपसे प्यारे बच्चे आपको कहते हैं। चलो आगे पैराग्राफ नंबर सात पे आ जाओ। When I was on the road, जब मैं कहाँ पर था, रोड पर था, सड़क पर था। अब पैसे लेकर के वह निकल गया है, अब पैसे लेकर के वह निकल गया है घर के बाहर। तो अब देखो क्या होता है। When I was on the road, जब मैं सड़क पर था, आई बिगेन टू रन, मैं दौड़ना शुरू किया, क्योंकि डर लगता है ना कि कहीं जो है पकड़े ना जाएं, तो इसलिए कोई भी चोर होगा तो जब चोरी करके वो दौड़ेगा ही, धीरे धीरे, नॉर्मली नहीं चलेगा, तो नॉर्मल सी बात है। When I was on the road, जब मैं सड़क पर था, आई बिगेन टू रन, मैं दौड़ना प्रारंभ किया। I had the notes at my waist, मेरे पास नोट थी, मैं मीन्स पैसे थे, on my at my waist means कमर पर, वेस्ट मीन्स होता है कमर पर, मैंने पैसे को कमर पे लगाया हुआ था। अब कमर पे कैसे लगाया हुआ है जल्दी से उसे भी देख लेते हैं। Held there by the string of my pyjamas, और किससे बांधा हुआ था, हेल्ड मीन्स टिकाए हुए था, there by string, string means धागे से या नाड़े से। धागा, पजामा का धागा कौन सा होगा, नड़वई धागा होगा ना, जैसे पजामिया में डोरिया जो होती है वही धागा होगा ना। मैं अपनी पजामे के नाड़ी से उसे बांधा हुआ था, मीन्स उस पैसवा को कमरिया के पसवा में अपने कमरिया के जो जो है पजमवा था, पजमवा का जो नड़िया होगी, नड़िया से क्या किया हुआ था, उसे बांधा हुआ था। ठीक है प्यारे बच्चों, आगे चले, चलो। I slow down to walk, मैं थोड़ा सा धीरे अब चलना प्रारंभ किया। जो भी दौड़ रहा था अब मैं क्या किया, थोड़ा धीरे चलना प्रारंभ किया। एंड काउंटेड दी नोट्स, और जो नोट मेरी थी, जो गड्डी थी नोटों की, मैंने उसे गिना।
सिक्स हंड्रेड रुपी छः सौ रुपये थी। इन फिफ्टीज़ मीन्स पचास रुपये के नोट के रूप में, पचास रुपये के नोट के रूप में कितने रुपए थे प्यारे बच्चों, छः सौ रुपये थे। I could live, मैं रह सकता था, like an oil rich Arab, एक अरब के जो तेल बेचने वाले अरब के लोग होते हैं, सऊदी अरब जैसे हो गया, क्योंकि यहाँ पर तेल ज़्यादा बिक्री होता है, तो तेल बिक्री से इतने लोग, ये लोग पैसा कमा लेते हैं, अमीर हो जाते हैं, एकदम राजा की तरह रहते हैं। तो वही कह रहा है कि I could live, मैं रह सकता हूँ, like an oil rich Arab, means तेल, तेल के जो रिच हैं, मीन्स तेल के जो बहुत धन, धनाढ्य हैं, मैं उनके समान मीन्स एक दो सप्ताह क्या कर सकता हूँ, फॉर अ वीक और टू, एक दो सप्ताह रह सकता हूँ। मीन्स में क्या हो जाएगा, मीन्स मैं अरब के, अरब के धनी, धनी बने, धनी अरब के लोगों के समान एक दो सप्ताह क्या कर सकता हूँ, रह सकता हूँ। अब धनी अरब के लोग मीन्स जो तेल वहाँ बेचने वाले होते हैं और जो है बहुत सारे पैसे होते हैं उनके पास, तो इसलिए धनी होते हैं, वो एकदम राजा की तरह रहते हैं। तो इसलिए वही कह रहा है कि मैं तेल बेचने वाले अरब के समान जो है मैं क्या कर सकता हूँ, एक दो सप्ताह रह सकता हूँ, क्योंकि छः सौ रुपये मिल जाएगा तो छः सौ रुपये का अगर दो सप्ताह में खर्चा करना होगा, क्योंकि बहुत पहले की ये बात है, तब तो जो है बहुत सारे बहुत रुपये थे छः सौ रुपये। तो वही कह रहा है कि मैं तो एक दो सप्ताह जो है एकदम राजा के समान रहेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं प्यारे बच्चों। When I reach the station, जब मैं स्टेशन पर पहुंचा, रीच्ड मीन्स पहुंचना, at the station means station पर, जब मैं स्टेशन पर क्या किया प्यारे बच्चों, पहुंचा। I did not stop, मैं नहीं रुका, at the ticket office, ticket office के पास मैं नहीं रुका, मीन्स मैं टिकट काउंटर पर नहीं रुका। क्यों नहीं रुका? I had never bought a ticket in my life, क्योंकि मैंने अपने पूरे जीवन में टिकट ही नहीं खरीदा था। I had never, never means कभी नहीं, बॉट मीन्स खरीदना, और टिकट मीन्स एक ticket, in my life means पूरे जीवन में। मैंने अपने पूरे जीवन में एक टिकट खरीदा ही नहीं था, इसलिए मैं वहाँ रुका नहीं। बट डैश्ड, आगे बढ़ गया, स्ट्रेट टू दी प्लेटफॉर्म, और सीधे मैं तेज दौड़ा। डैश्ड मीन्स होता है तेज दौड़ना, मैं सीधे तेज दौड़ा to the platform means platform पर जाने के लिए, जहाँ ट्रेन आके रुकती है उस प्लेटफॉर्म के जाने के लिए मैं सीधे वहाँ पर क्या किया प्यारे बच्चों, दौड़ा। दी लखनऊ एक्सप्रेस, जिस ट्रेन की इसने उम्मीद किया था साढ़े दस बजे जो आ रही है, the Lucknow Express means Lucknow Express was just moving out, वह तुरंत निकलने ही वाली थी। मीन्स जो लखनऊ एक्सप्रेस थी वह तुरंत निकलने ही वाली थी।
The train had still to pick up speed, means वह ट्रेन अपनी गति को बनाने ही वाली थी। I should have able to jump into one of the carriage, carriage means होता है बोगी, ट्रेन का डिब्बा, ठीक है। दी हाँ, I should have been able to, able means योग्य होना, टू जंप मीन्स कूदना, मैं कूदने के योग्य था। Into one of the carriage means उस बोगी, उस ट्रेन के एक डिब्बे में मैं कूदने के योग्य था, मीन्स मैं कूद सकता था, मैं उस ट्रेन के एक डिब्बे में क्या कर सकता था, कूद सकता था। बट I hesitated, लेकिन मैंने थोड़ा सा हेजिटेट किया। हेजिटेट मीन्स होता है कि संकोच करना, लेकिन मैंने थोड़ा सा क्या किया, संकोच किया, मीन्स हिचकिचाया। हेजिटेट मीन्स कर सकते हो हिचकिचाना। मैंने थोड़ा सा क्या किया, हिचकिचाया। फॉर सम रीज़न, कुछ कारणों से, कुछ कारणों से मैंने थोड़ा सा हिचकिचाया। I can't explain, वह कौन से कारण थे मैं इसकी व्याख्या नहीं कर सकता हूँ। किस कारण से मैंने जो है नहीं ट्रेन पकड़ा था, मैं इसकी व्याख्या नहीं कर सकता हूँ। And I lost the chance, और मैंने अपने मौके को खो दिया। टू गेट अवे मीन्स भाग जाने के लिए, और भाग जाने के अवसर को हमने क्या कर दिया प्यारे बच्चों, खो दिया। मीन्स यहाँ से जिस तरह से अब हम भाग सकते थे, मैंने उस अवसर को क्या कर दिया था, खो दिया था। मीन्स भाग जाने वाले अवसर को हमने क्या कर दिया था, खो दिया था, क्योंकि ट्रेन को छोड़ दिया था, भाग जाने वाला अवसर तो खो ही गया है। तो प्यारे बच्चों ये आपका सातवां पैराग्राफ था। तीन पैराग्राफ और बचा है, आठ नौ दस, तीन पैराग्राफ और है, आपका पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। एकदम बेहतरीन एक एक वर्ड मीनिंग साथ बता रहे हैं आपको, इतना बेहतर कहीं नहीं बताएंगे, चाहे स्कूल हो कोचिंग हो, कहीं नहीं बताएंगे प्यारे बच्चों। इतना तो अच्छा बेहतर हम ऑफलाइन के बच्चों में भी नहीं बताते हैं, जो ऑफलाइन बैच चलती है आपकी उसमें भी इतनी बेहतर ढंग से नहीं बताते हैं जितना ऑनलाइन वाले आप में आपको पूरी मेहनत के साथ बताते हैं, ठीक है। क्योंकि ऑफलाइन पे ही चैप्टर पढ़ाने में दो तीन दिन लग, तीन चार दिन लग जाएगा चैप्टर पढ़ाने में ही, और ऑनलाइन में एक ही क्लास में पूरा कवर कर देते हैं। तो इसलिए प्यारे बच्चों आपसे, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, तो आपकी जिम्मेदारी जो है सभी बच्चों को शेयर करना, ये आप सभी बच्चों को शेयर करना प्यारे बच्चों। चलो आगे बढ़ते हैं, बातों में ज़्यादा समय नहीं बताएंगे क्योंकि बहुत लंबा चैप्टर होता है। एक तो मैराथन क्लास ही है पूरी, मेरी भी हालत ख़राब हो जाती है क्लास लेने में, कहीं ना कहीं मुझे भी प्यास लग जाती है, पानी, पानी लेके हम भी नहीं बैठे हुए हैं हालांकि, लेकिन कोई बात नहीं, चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हम कवर कर लेंगे। चलो आगे आगे चलो प्यारे बच्चों। हाँ, when the train had gone, जब ट्रेन जा चुकी थी, हैड गॉन मीन्स जा चुकी थी, जब ट्रेन जा चुकी थी, I found मैंने पाया, my self means स्वयं को, स्टैंडिंग एलोन मीन्स अकेले खड़े हुए पाया, on the deserted platform, deserted means Biran, means Biran means होता है जहाँ कोई व्यक्ति न हो, वीरान प्लेटफॉर्म मीन्स प्लेटफॉर्म पर, मैंने उस वीरान प्लेटफॉर्म पर अपने आप को अकेला पाया। जब ट्रेन चली गई मैं उस वीरान प्लेटफॉर्म पर अपने आप को क्या पाया प्यारे बच्चों, अकेला पाया।
I had no idea, मेरे पास कोई विचार नहीं था, where to spend the night, इस रात्रि को कहाँ बिताया जाए। मेरे पास कोई विचार नहीं था, मैं समझ नहीं पा रहा था कि इस रात्रि को कहाँ बिताया जाए। I had no friends, मेरे पास कोई मित्र नहीं थे, कोई दोस्त नहीं थी। बिलीविंग, क्योंकि मैं यह विश्वास करता था, that friends were more trouble than help, कि दोस्त जो होते हैं वह मदद के अलावा क्या करते हैं, अत्यधिक ट्रबल पैदा करते हैं, अत्यधिक कष्ट देते हैं। क्योंकि मेरा मानना था कि जो दोस्त होते हैं वह हेल्प, मदद करने के बजाय अत्यधिक कष्ट ही देते हैं, ऐसा उस चोर का मानना था। And I did not want to make anyone curious, और मैं किसी को जिज्ञासु भी नहीं बनाना चाहता था। By staying at one of the small hotels, किसी छोटे होटल में रुकने से, near the station means station के, स्टेशन के पास, और मैं स्टेशन के पास रुक कर किसी छोटे होटल में रुक करके किसी को जिज्ञासु नहीं बनाना चाहता था। क्योंकि जिज्ञासु बनाने के संदर्भ में क्या हो जाएगा, जैसे ये छोटा सा बच्चा भी तो पंद्रह साल का है, अगर किसी होटल में रुकेगा तो सामने वाला जानना चाहेगा ना कि पंद्रह साल का बच्चा होटल में काहे को रुक रहा है, इसके माँ बाप कौन है, कहाँ है, हो सकता है चोरी करके भागा नहीं है, क्या बात है, पच्चीस तो जिज्ञासु लोग बन जाएंगे। तो वही कह रहा है कि मैं किसी को जिज्ञासु भी नहीं बनाना चाहता था कि, कि मैं किसी जो नज़दीक स्टेशन के नज़दीक में जो होटल थे उसमें किसी छोटे होटल में रुक जाऊँ। द ओनली पर्सन, केवल एक व्यक्ति, I knew really, जिसे मैं अच्छी तरह जानता था, केवल एकमात्र व्यक्ति जिसे मैं अच्छी तरह जानता था, वाज the man means वह व्यक्ति था जिसे मैं अच्छी तरह जानता था कि वह व्यक्ति था। I had robbed, जिसे मैंने लूटा है, जिसे मैं अच्छी तरह एक व्यक्ति को जानता हूँ वह वही व्यक्ति है जिसे मैंने लूटा हुआ है, मीन्स जिससे मैंने छः सौ ये रुपये लेके लूट करके आ रहा हूँ वही व्यक्ति है जिसके ऊपर भरोसा कर सकते हैं और जो जैसे अपना कर सकते हैं, वही कह रहा है। लीविंग द स्टेशन, स्टेशन को छोड़ते हुए I walked, मैं चलना प्रारंभ किया, स्लोली मीन्स धीरे धीरे, थ्रू the बाजार मीन्स बाजार में से होकर के, स्टेशन को छोड़ते हुए बाजार में से होकर के मैं धीरे धीरे क्या करना शुरू किया, चलना प्रारंभ किया। आगे देखते हैं प्यारे बच्चों आगे क्या है। In my short career as a thief, अपनी छोटे से जीवन में, कैरियर में जीवन, एज अ थीफ मीन्स एक चोर वाले, अपने छोटे से चोर वाले जीवन में I had made a study of men's faces, मैं मनुष्यों को, व्यक्तियों को, चेहरे को पढ़ना जान गया था। मेंस फेसेस मीन्स व्यक्ति के चेहरे को पढ़ना, मीन्स अपने छोटे से चोर वाले जीवन में मैं व्यक्तियों के चेहरे को पहचानना जान गया था।
When they had lost their goods, जब वे अपने सामान को खो देते हैं। गुड्स मीन्स होता है सामान, गुड मीन्स अच्छा होता है, लेकिन यस लग जाए तो गुड्स मीन्स क्या होता है, सामान। मीन्स जब भी कोई व्यक्ति अपने सामान को खो देता है तो मैं उसके व्यक्ति को चेहरे को पढ़ना सीख गया था। क्या वह सोच रहा होगा, नहीं सोच रहा होगा, उस चीज़ को मैं पढ़ना सीख गया था। The greedy man showed fear, जो लालची व्यक्ति होते हैं वे फियर मीन्स डर दिखाते हैं, उन्हें डर हो जाता है। जो लालची व्यक्ति होते हैं यदि उनका कोई चोरी कर ले तो उन्हें डर हो जाता है, फियर हो जाता है कि उनका और चीज़ कैसे बचेगा। The rich man showed anger, और जो धनी व्यक्ति होते हैं वह क्या दिखाते हैं, क्रोध को दिखाते हैं। जो धनी व्यक्ति होते हैं वे अपने क्रोध को दिखाते हैं। दी पुअर मैन, जो गरीब व्यक्ति होता है, शोड दी एक्सेप्टेंस, वह परिस्थिति को अपना लेता है। मीन्स चोरी हो गया तो हम मान लेता है चलो ठीक है चोरी हो गया, जाने दो, क्या कर सकते हैं, चोरी हो गया। एक गरीब व्यक्ति करता है, ठीक है, वह उस अपनी परिस्थिति को अपना लेता है। बट I knew, लेकिन मैं जानता था, अनिल फेस मीन्स अनिल के चेहरे को भी मैं जानता था। सभी को चेहरे को उसने कहा कि हम पढ़ चुके थे, तो मैंने अनिल के चेहरे को भी पढ़ लिया था। When he discovered, जब उसे पता चलेगा, डिस्कवर्ड मीन्स पता चलना, when he discovered, जब उसे पता चलेगा, दी थेफ्ट मीन्स चोरी के बारे में, जब उसे चोरी के बारे में पता चलेगा, Would show only a touch of sadness, केवल थोड़ा सा दुख या निराशा दिखाएगा। जब उसे चोरी के बारे में पता चलेगा तो वह थोड़ा सा निराशा, थोड़ा सा दुख दिखाएगा। Not for the loss of money, यह जो पैसा उसका खो गया था उस लिए नहीं दिखाएगा। मीन्स वह जो दुख जो कष्ट दिखाएगा, not for loss of money, अपने पैसे के लिए नहीं दिखाएगा। जो उसका पैसा खो गया उसके लिए उसे दुख नहीं होगा। But for the loss of trust, लेकिन जो उसका विश्वास खो गया है, जो उसका भरोसा खो गया है, उस बात पर उसे दुख होगा। उस बात पर अनिल को दुख होगा कि मेरा पैसा तो चला गया। यही तो होता, किसी पे टूट के भरोसा करो तो अगर वो आपको लूट के लेके चला जा रहा है तो आपको उसके लूटने से ज़्यादा दर्द दुख नहीं होगा। लेकिन आपका जितना उस व्यक्ति पे भरोसा किए रहोगे, उस भरोसे के टूटने से दुख होता है। व्यक्ति के पैसा से नहीं दुख होगा, आप किसी पे भरोसा की हो, ठीक है। तो वही कह रहा है कि मैंने अनिल के चेहरे को पढ़ा था, उसे पैसे खोने का डर नहीं होगा, पैसे चुराए जाने से डर नहीं होगा, उस चीज़ के बारे में सोचेगा नहीं, लेकिन उसे इस बात का दुख होगा, इस बात का दर्द होगा कि उसका भरोसा क्या कह दिया, दिया गया, टूट, तोड़ दिया गया, कुचला दिया गया, कुचल दिया गया। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। I found myself in the maidan, मैंने अपने आप को कहाँ पाया, मैदान में पाया। मैदान मीन्स खाली स्थान में पाया, हो सकता है वहाँ कोई खाली स्थान रहा होगा। And sat down on a bench, और एक बेंच पर जाकर के बैठ गया। अपने आप को मैदान में पाया और एक बेंच पे जाकर के बैठ गया।
That night was chilly, वह जो रात्रि थी, चिली मीन्स एकदम ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी, चिली मीन्स ठंडी ठंडी हवाएं, उस रात्रि में ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। It was early November, यह लगभग शुरुआती नवंबर की बात है। अर्ली मीन्स पहले की, नवंबर मीन्स शुरुआती नवंबर, मीन्स यह शुरुआती नवंबर की बात है। And a light of drizzle, और छोटी छोटी, लाइट मीन्स थोड़ा थोड़ा, ड्रिजल मीन्स वर्षा की बूंदें, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी वर्षा की बूंदें भी गिर रही थी। एडेड टू माई डिस्कम्फर्ट, इसने बढ़ा दिया, एडेड मीन्स बढ़ा देना, टू माई डिस्कम्फर्ट मीन्स मेरे बेचैनी को, ये सारी चीज़ें मेरी बेचैनी को क्या कर दी, बढ़ा दी। कौन सी चीज़ें, जैसे जो ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और जो थोड़ा थोड़ा वर्षा की बूंदें गिर रही हैं, ये सारी चीज़ें मेरी डिस्कम्फर्ट को बढ़ा दी, मीन्स मेरी बेचैनी को बढ़ा दी। Soon it was raining quite heavily, और जल्दी ही तेज़ी से बारिश होने लगी। क्वाइट मीन्स बिल्कुल, हैवली मीन्स अत्यधिक, और जल्दी ही अत्यधिक क्या होने लगी, बारिश होने लगी। माई शर्ट एंड पैजामास, मेरी जो शर्ट थी और जो पजामा थी, स्टक टू my skin, मेरी, मेरी चमड़े से चपक गई। अब जब भीग जाएगा कपड़ा तो ये जो पजामा वजामा होगा एकदम चिपक जाएगा ना, ये पतला वैसे है तो चिपक जाएगा ना पजामा वजामा जो है, ठीक है। वही कह रहा है माई शर्ट, मेरा जो शर्ट था, एंड पजामा, और पजामा जो था, stuck to my skin means मेरी चमड़ी से क्या कर गया, पूरी तरह से सट गया। एंड कोल्ड विंड, और ठंडी हवाएं, blew the rain across my face, means ये जो ठंडी हवाएं थी मेरे चेहरे पर थपेड़े मारने लगी, मीन्स ये ठंडी हवाएं मेरे चेहरे पर मारने लगी, थपेड़े मारने लगी, मीन्स, अ, मेरे चेहरे से होकर के गुजरने लगी ठंडी हवाएं, अ, मेरे चेहरे से होकर गुजर रही हैं अर्थात मुझे थप्पड़े मार रही थी। मीन्स ये ठंडी हवाएं मेरे चेहरों से होकर के क्या कर रही थी, क्रॉस होकर के गुजर रही थी, क्योंकि ठंडी हवाएं चल रही हैं तो चेहरे से होकर जाएं चाहे और कहीं से होकर जाएं, पूरे ठंडी हवाएं तो कहीं से भी पूरे शरीर में जा सकती है ना, ठीक है। तो वही कह रहा है कि इस ठंडी हवाएं मेरे चेहरे से होकर के जा रही थी, अर्थात मेरे चेहरे पर थपेड़े मार रही थी। तो प्यारे बच्चों ये आपका सातवां पैराग्राफ, आठवां पैराग्राफ था। अब चलते हैं नौवां पैराग्राफ। पैराग्राफ दो पैराग्राफ और है, आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा एकदम बेहतरीन ढंग से, शानदार ढंग से, जानदार ढंग से, मस्त ढंग से कंप्लीट हो जाएगा प्यारे बच्चों। एक बार पढ़ लोगे तो फिर कभी कोई समस्या ही नहीं आएगी इस चैप्टर में, एकदम बेहतरीन ढंग से ऐसे पढ़ा रहे हैं आपको। चलो नौवें पैराग्राफ में चलो जल्दी से आ जाओ नौवें, नौवें पैराग्राफ में प्यारे बच्चों। व्हेन दी, सॉरी हाँ, I went back to the bazaar, मैं पुनः कहाँ गया, बाजार में गया। मैं पुनः कहाँ गया, बाजार गया। I went back to the bazaar, मैं पुनः बाजार गया। And sat down in the shelter of the clock tower, and sat down means और बैठ गया, इन शेल्टर मीन्स शरण में, of the clock tower means घड़ी के, जो क्लॉक टावर, क्लॉक टावर यहाँ पे प्यारे बच्चों की इसकी बात की गई, घंटा घर, घंटा घर, घंटा घर जो, जो क्लॉक टावर होता है घंटा घर उसे बोलते हैं, ठीक है। तो मैं घंटा घर में जा कर के क्या कर गया, बैठ गया। शेल्टर मीन्स शरण, मैं घंटा घर के शरण में जा कर के क्या हो गया, बैठ गया। दी क्लॉक शोड मिडनाइट, इस घड़ी में कितना बचा, मध्यरात्रि हुआ, मीन्स बारह बजे, क्योंकि दी क्लॉक शोड घड़ी ने दिखाया, मिडनाइट मीन्स मध्यरात्रि को दिखाया, घड़ी ने मध्यरात्रि को दिखाया, मीन्स प्यारे बच्चों क्या हो गया, बारह बज गया। मीन्स इस घड़ी में कितने बज गए, बारह बज गए थे। I felt for the notes, मैंने उस नोटों के बारे में सोचा, मीन्स पैसे के गड्डियों के बारे में मैंने सोचा। They were damp, damp means प्यारे बच्चों क्या होता है, गीला हो जाना। दे वर डैम्प, वे गीला हो गए थे, किससे, damp from the rain means बारिश से, बारिश से वे नोट क्या हो गए थे, गीले हो गए थे। जो नोट छिपा कर लेके जा रहा था चोर, चोरी की तरह लेकर के, वह नोट किससे, बारिश से क्या हो गए थे प्यारे बच्चों, गीले हो गए थे। अनिल मनी, अनिल का पैसा, इन दी मॉर्निंग मीन्स सुबह में, ही वुड प्रॉबली, वह शायद संभवतः, प्रॉबली मीन्स संभवतः, हैव गिवन मी, शायद मुझे दे देता, two of three rupees means दो या तीन रुपये दे देता, to go to the cinema means cinema देखने के लिए, मीन्स सिनेमा देखने के लिए शायद वह मुझे अनिल का जो पैसा हम लिए हुए हैं शायद दो तीन रुपये दे देता। अब सोच रहा है ये जो हम अनिल का पैसा लिए हैं, अगर सुबह होती हम वहाँ पर होते तो अनिल मुझे दो तीन रुपये सिनेमा देखने के लिए दे ही देता। आगे देखते हैं। बट नाउ, लेकिन अब, आई हैड इट ऑल, अब मेरे पास सब कुछ है, मीन्स ये पूरा पैसा है। अब वह कहता है कि but I have it all, लेकिन अब मेरे पास पूरा पैसा है। I couldn't cook his meals, मैं उसके भोजन को नहीं बना पाऊंगा, मीन्स मैं अनिल के भोजन को नहीं बना पाऊंगा। रन टू दी बाजार, वह जो है बाजार की तरह, बा, बाजार भी नहीं जा सकेगा, मीन्स बाजार क्योंकि सामान खरीदने जाता था, तो वही कह रहा है कि मैं अनिल के भोजन को भी अब नहीं बना सकता हूँ और मैं बाजार भी नहीं जा सकता हूँ। आर लर्न टू राइट, या फिर लिखना भी नहीं सीख सकता हूँ। Whole sentence any more means पूर्ण वाक्य को, अब मैं पूर्ण वाक्य को लिखना भी नहीं सीख सकता हूँ, मीन्स अब मैं पूर्ण वाक्य को लिख भी नहीं पाऊँगा। मीन्स पूरा सेंटेंस जो कहा था उसने कि ना हम पूरा तुम्हें पूरा सेंटेंस लिखना सिखा देंगे, पूरा वाक्य लिखना सिखा देंगे, तो वही कह रहा है कि अब हम पूरा वाक्य लिखना भी सीख नहीं पाएंगे। आगे चलें प्यारे बच्चों, बोलो आप लोग हाँ चलिए सर, बोलो सभी एक बार हाँ चलिए सर। तो चलते हैं आप लोग की बात मान करके। चलो।
I had forgotten, मैंने भूल गया, about them in the excitement of the theft, means चोरी के जोश में मैंने इन सारी चीज़ों के बारे में भूल गया। मीन्स इतना चोरी का नशा चढ़ा था जब चोरी कर रहे थे, मैं इन सारी चीज़ों के बारे में क्या कर गया, भूल गया। होल सेंटेंसेस, पूर्ण वाक्य, I knew means मैं जो जानता था, पूर्ण वाक्य जो मैं जानता था, could one day एक दिन लाएंगे, bring me more than a few hundred rupees, means ये जो चंद सौ रुपए पैसे हैं इससे अधिक मैं कमा सकता था। वह कहता है कि मैं जानता हूँ कि ये मैं जो पूर्ण सेंटेंस लिखना सीख जाता, मीन्स पढ़ना लिखना जो मैं सीख जाता, इससे मैं एक दिन इन पैसों से कई गुना ज़्यादा कमा सकता हूँ था। मीन्स वह कह रहा है कि मैं इन पैसों से छः सौ रुपये हुए हैं, कितने कितने दिन चलेगा, बहुत दिन नहीं चलेगा, लेकिन मैं अगर पढ़ना लिखना सीख जाता तो मैं इनसे कहीं अधिक पैसे कमा सकता था। आगे देखते हैं। It was a simple matter to steal, चोरी करना बहुत आसान सी बात है। It was a simple matter, एक बहुत आसान सी बात है, टू स्टील मीन्स चोरी करना, चोरी करना बहुत आसान सी बात है। एंड समटाइम्स, और कभी कभी, just as simple to be caught, कभी कभी आसान होता है, टू बी कॉट मीन्स पकड़े जाना भी, चोरी करना भी आसान होता है, कभी कभी पकड़े जाना भी आसान होता है, मतलब कभी कभी पकड़ा भी जाते हैं। ज़रूरी नहीं कि हमेशा चोरी करेंगे तो बच ही जाएंगे, जितना आसान चोरी करना होता है उतना आसानी से पकड़े भी जाते हैं। तो दो चोरी करने में दोनों कंडीशन होती है, आप पकड़े भी जा सकते हो, नहीं भी पकड़े जा सकते हो। ठीक है, आगे कहते हैं but to be really big man, लेकिन बहुत बड़ा आदमी, अ क्लेवर मीन्स एक चतुर व्यक्ति, रिस्पेक्टेड मीन्स सम्मानीय व्यक्ति, वाज समथिंग एल्स मीन्स इससे अधिक होता है। मीन्स चोरी करने से एक सम्मानित व्यक्ति, बड़ा व्यक्ति, चतुर व्यक्ति उससे अधिक होता है। I should go back to Anil, मुझे अनिल के पास दोबारा जाना चाहिए। Should means चाहिए के संदर्भ में यूज किया गया है। I should go back, मुझे वापस जाना चाहिए, टू अनिल मीन्स अनिल के पास, अनिल के पास मुझे दोबारा वापस जाना चाहिए। I told my self, मैंने स्वयं से अपने आप से कहा, मैंने अपने आप से कहा कि मुझे अनिल के पास दोबारा वापस जाना चाहिए। इफ़, हाँ, कहाँ गया, हाँ, go to back Anil. I told myself, मैंने स्वयं से कहा, if only to learn to read and write, चाहे तो हम केवल पढ़ना है या लिखना ही सीख सकें। मीन्स अनिल के पास हम केवल इतना जाएंगे कि हम वो कुछ ना सिखाए कुछ ना दे वो भी चल जाएगा, कम से कम पढ़ना लिखना तो सिखा देगा। And if only to learn to read and write, वह केवल पढ़ना लिखना तो सिखा देगा, मीन्स पैसे नहीं देगा, कुछ भी नहीं देगा, चल जाएगा, लेकिन कम से कम पढ़ना लिखना तो सिखा देगा। यही दिया है, if only to, वह केवल सिखा देगा, to learn to read means पढ़ना एंड राइट मीन्स लिखना। वह केवल पढ़ना लिखना तो सिखा देगा, मीन्स कोई और बात की वजह से नहीं, कुछ मुझे सिखाए ना सिखाए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मुझे पैसा दे ना दे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन कम से कम मुझे पढ़ना लिखना तो सिखा देगा अनिल। तो इसलिए कहता है कि उस चीज़ के लिए हमें वापस जाना चाहिए। अब लास्ट पैराग्राफ में प्यारे बच्चों बढ़ते हैं। ये अंतिम पैराग्राफ है आपका, ये आपका दसवां अंतिम पैराग्राफ है। ये चैप्टर इसके बाद कंप्लीट हो जाएगा प्यारे बच्चों। ये आपका लास्ट पैराग्राफ है। जल्दी से आप लोग अच्छे से जो है किताब को खोल लो। और हाँ, जो भी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, Class-10 के सभी बच्चों में शेयर करेंगे। बाकी चीज़ें आपसे नहीं कहेंगे क्योंकि कई बार कह चुके हैं। चलो अब आपके ऊपर मुझे भरोसा है, पूरा भरोसा है, आप जो है पूरी मेहनत करोगी कि सभी बच्चों में पहुंचाने की। चलो आगे। I hurried back to the room, मैं जल्दबाजी में गया। Back to the room means घर पर, मैं जल्दबाजी में घर पर गया। Feeling very nervous, feeling means महसूस कर रहा था, वेरी नर्वस मीन्स बहुत घबराया हुआ। जब मैं घर पे गया तो बहुत घबराया हुआ महसूस कर रहा था, अर्थात अब यह चोरी का जो सामान है लेकर के घर पहुंच गया है, यह जो है अब मीन्स अनिल के घर पहुंच गया है, ठीक है। I hurried back to the room, मैं कमरे पर गया। फीलिंग मीन्स महसूस करते हुए, वेरी नर्वस मीन्स बहुत घबराहट, बहुत घबराहट महसूस करते हुए मैं तुरंत घर पर गया। For it is much easier, यह बहुत आसान होता है, टू स्टील समथिंग, किसी चीज़ को चुराना बहुत आसान होता है, than to return it undetected, और बिना पकड़े जाना वापस कर देना। मीन्स ये तो बहुत आसान होता है कि हम कोई चीज़ चुरा लेते हैं, लेकिन यह मुश्किल काम होता है return it undetected. Undetected means होता है बिना पकड़े जाना, लेकिन बिना पकड़े जाना जो है वापस कर देना यह मुश्किल काम है। मीन्स चोरी करने के अपेक्षा जो है चोरी करना जो है आसान होता है। किसके कंपैरिजन में? Then का प्रयोग किया गया है, मीन्स कंपैरिजन लिया गया, इजियर किया है ना, इजियर दो के बीच में जब कंपैरिजन तुलना करते हैं तो हम कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग करते हैं, तो इजियर यहाँ कंपैरेटिव डिग्री में प्रयोग किया गया है। तो वही कह रहा है कि चोरी करने से अपेक्षा जो है, चोरी करके जो है, चोरी करने से किसी चीज़ की अपेक्षा उसे उस बिना पकड़े जाना वापस कर देना मुश्किल होता है, हार्ड काम होता है, ठीक है। अनडिटेक्टेड मीन्स होता है बिना पकड़े जाने, बिना पकड़े जाने जो हो करके उसे वापस कर देना क्या होता है प्यारे बच्चों, मुश्किल काम होता है। आगे देखते हैं। आई ओपन दी डोर, मैंने दरवाजे को खोला, क्वाइटली मीन्स एकदम शांति से, मैंने दरवाजे को शांति से खोला। Then stood in the doorway, फिर दरवाजे पर खड़ा हो गया, उस कमरे के दरवाजे पर खड़ा हो गया। In clouded moonlight, clouded means प्यारे बच्चों क्या होता है, मीन्स बादल, इन मूनलाइट मीन्स बादलों में चांदनी छिप रही थी, मीन्स बादल जो, जो चांद के प्रकाश आ रही थी, चांद का प्रकाश कहाँ छुप रहे थे, बादलों में चांद के प्रकाश क्या हो रहे थे, छुप रहे थे। Clouded the moonlight means moonlight जो थी, चांदी के जो प्रकाश थी, क्लाउडेड हो रही थी, मीन्स बादल, बादल में जाकर के छिप रही थी। मीन्स अब जो है जो रात वाले जो एकदम मिड नाइट वाला समय होता है वो धीरे धीरे जा रहा था। Anil was still asleep, Anil अभी भी क्या कर रहा था, सो रहा था। Anil was still as asleep, Anil अभी भी सो रहा था। I crept to the head of the bed, मैं क्रेप्ट मीन्स एकदम छिप करके चोरी से सरक करके गया, to the head of the bed means उसके बिस्तर के सर के पास, उसके बिस्तर के सर के पास धीरे से गया। And my hand came up with the notes, और मैंने अपने हाथों को निकाला, with the notes means note, पैसे के गड्डी के साथ जो है मैंने अपने हाथों को निकाला। कहाँ से निकाला होगा, अपनी जेब में से निकाला होगा या कमरिया में जो पैसा का बांधा हुआ था वहाँ से निकाला होगा। तो अपने हाथ को मैंने क्या किया, नोटों के साथ बाहर निकाला। I felt, मैंने महसूस किया, his breath, उसकी सांसों को, मैंने उसकी सांसों को महसूस किया, ऑन my hand, अपने हाथों पर। मैंने अपने हाथों पर उसकी सांसों को महसूस किया, क्योंकि गद्दे के पास में ही तो पैसा रख रहा है, अब रात में सोते हुए भी तो सांसें ले रहा होगा। तो वही कह रहा है कि मैंने अपने हाथों पर उसकी सांसों को महसूस किया। I remained still for a minute, मैं एक मिनट के लिए रिमेन्ड मीन्स एकदम शांत हो गया, मैं एक मिनट के लिए क्या हो गया, बिल्कुल सा शांत हो गया, मीन्स एकदम शांति से वहाँ खड़ा रहा। Then my hand found the edge of the mattress, फिर मेरा हाथ पाया, फाउंड मीन्स पाना, दी एज मीन्स किनारा, ऑफ the mattress means उस गद्दे का, फिर मेरा हाथ उस गद्दे का किना, उस गद्दे के किनारे को पाया। And slipped under it with the notes, और उसके अंदर स्लीप्ड मीन्स डाल दिया, अंडर it means इसके नीचे, विद it notes means इस पैसे के नोट के गड्डी के, पैसे के नोट को मैंने उसके अंदर क्या कर दिया, डाल दिया। ठीक है, इस पैसे के नोट के मैंने क्या कर दिया प्यारे बच्चों, डाल दिया। I awoke the next morning, मैं अगली सुबह उठा, टू दी टू फाइंड मीन्स पाते हुए, that Anil had already made the tea, मैं इस चीज़ को पाते हुए कि अनिल पहले ही चाय बना चुका था। जब मैं अगली सुबह उठा तो मैंने देखा कि अनिल क्या कर चुका था, चाय बना चुका था, क्योंकि वो तो रात भर जागा नहीं था तो लेट उठा होगा, रात भर तो चोरी करने में मस्त था, भागने दौड़ने में मस्त था, तो सुबह कहाँ जल्दी से उठेगा। तो मैं जब उठा तो, तो मैंने देखा कि अनिल क्या कर चुका था, चाय बना चुका था। He stretched out his hand towards me, stretched out means होता है हाथ बढ़ाना। ही स्ट्रेच्ड आउट, वह अपने हाथ को बढ़ाया, Out his hand towards means मेरे तरफ, उसने मेरे तरफ अपने हाथ को क्या किया, बढ़ाया। मीन्स अनिल ने मेरे तरफ अपने हाथों को बढ़ाया। There were fifty rupees note, उसके हाथों में पचास रुपए की नोट थी। बिटवीन his fingers means उसके अंगुलियों के मध्य में, उसके अंगुलियों के मध्य में पचास रुपए की नोट थी। My heart sank, sank means होता है प्यारे बच्चों बैठ जाना, डूब जाना। मेरा हृदय डूब गया, बैठ गया, ठीक है। I thought मैंने सोचा, I had been discovered means मैंने सोचा कहीं कि मेरी चोरी पकड़ी तो नहीं गई। डिस्कवर्ड मीन्स खुल जाना, भेद खुल जाना, खोजना या खुल जाना। तो मैंने सोचा, आई I think मैंने, I thought मैंने सोचा, I had been discovered, क्या मेरी चोरी पकड़ी तो नहीं गई। I made some money, sorry आगे देखते हैं, uh, आगे क्या है, हाँ, I made some money yesterday, मैं कुछ पैसा कमा लिया हूँ या मुझे कुछ पैसे मिले हुए हैं। स्टडी मीन्स कल, कल मुझे कुछ पैसे मिले हुए थे। स्टडी मीन्स बीते हुए कल की बात कर रहा है, आने वाली कल के लिए टुमारो का प्रयोग करते हैं, बीते हुए कल के लिए किसका प्रयोग करते हैं, स्टडी का प्रयोग करते हैं। आई हाँ, I made some money yesterday means मैं कल कुछ पैसे को कमाया हुआ था, मीन्स कुछ पैसे लाया हुआ था, मीन्स कल मुझे कुछ पैसे मिले हुए थे। ही एक्सक्लेम्ड, वह चिल्लाता है, वह बताता है। ही एक्सप्लेन्ड, एक्सप्लेन्ड है, एक्सक्लेम्ड नहीं है, एक्सप्लेन्ड है। वह बताता है कि उसने कल कुछ पैसे को क्या कर लिए थे, कमा लिए थे। Now you will be paid regularly, अब तुम्हें चुकता किया जाएगा, मीन्स अब तुम्हें पैसा दिया जाएगा। रेगुलरली मीन्स लगातार। अब तुम्हें पे मीन्स वेतन कर सकते हो, अब तुम्हें वेतन लगातार दिया जाएगा। वह जो है अनिल कह रहा है कि अब तुम्हें लगातार वेतन दिया जाएगा, मीन्स तुम्हारा पैसा तुम्हें दिया जाएगा जो काम करते हो। माई स्पिरिट्स रोज, मेरा माई स्पिरिट्स रोज मीन्स थोड़ा सा मेरा हौसला बढ़ा, मेरा थोड़ा सा हौसला बढ़ा। But when I took the note, लेकिन जब मैंने नोटों को पकड़ा, आई सा मैंने देखा, इट वाज स्टील वेट, यह अभी भी था, स्टील मीन्स अभी भी, वेट मीन्स गीला था, from the night's rain means रात्रि के बारिश की वजह से, रात्रि की बारिश की वजह से यह अभी भी क्या था प्यारे बच्चों, गीला था। जब मैंने नोट को पकड़ा तो मैंने देखा कि यह रात्रि के जो है बारिश की वजह से अभी भी क्या था, गीला था। Today we will start writing sentence he said, उसने कहा, he said means उसने कहा, टुडे मीन्स आज, वी विल स्टार्ट हम प्रारंभ करेंगे, राइटिंग सेंटेंस मीन्स वाक्य को लिखना, आज हम लोग वाक्य को लिखना प्रारंभ करेंगे। मीन्स वह जो व्यक्ति था अनिल जो था, वह कहता है कि अब हम तुम्हें वाक्य को लिखना सिखाएंगे, आज हम लोग वाक्य को लिखना जो है तुम्हें सिखाएंगे। वही कह रहा है कि आज हम लोग शुरू करेंगे, वाक्य को लिखना शुरू करेंगे।
ही न्यू, वह जानता था, ही न्यू मीन्स वह जानता था, but neither his lips nor his eyes showed anything. वह जानता था, क्या जानता था, क्योंकि पैसे की नोट गीली थी और उसे हो सकता रात में जागा भी हो, मीन्स उसे समझ में आ गया था कि चोरी करने गया था लेकिन चोरी करके नहीं चोरी किया, सारी चीज़ें वह समझ गया था। तो वही कह रहा है कि ही न्यू, वह जानता था, मैं सब कुछ जानता था कि किस तरह से मैंने चोरी किया नहीं किया, किस तरह से नोट गीली हुई होगी, सब कुछ जानता था। बट नाइदर his lips, न तो उसकी होंठ, नार his eyes, न तो उसकी आंखें, शोड मीन्स दिखाई, एनीथिंग मीन्स कुछ भी, लेकिन उसकी आंखों और उसके होंठों से ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया कि उसे पता हो इन सभी सभी चीज़ों के बारे में। ठीक है। I smiled at Anil my most appealing way. I smiled मैंने मुस्कुराया, एट अनिल मीन्स अनिल की तरफ देख करके, in my most appealing way means अपने सर्व आकर्षक मुस्कान के साथ, मैंने अपने, मैंने अनिल की तरफ अपने आकर्षक मुस्कान के साथ मुस्कुराया। एंड द स्माइल केम, और यह मुस्कान आई हुई थी by itself without any effort, बिना किसी प्रयास के। और यह जो मुस्कान आई हुई थी इस बार, यह बिना किसी प्रयास के आई थी, क्योंकि हर बार तो मुस्कुराता था लूटने के लिए लोगों को, जानबूझ करके मुस्कुराता था ऐसे कि सामने वाला अट्रैक्ट हो जाए, लेकिन इस बार जो मुस्कान आई थी वह ऐसी मुस्कान थी कि मीन्स जो हार्ट से आई थी, अंदर से आई थी, दिल से आई थी, बिना प्रयास के आई थी। तो प्यारे बच्चों, इसी मुस्कान के साथ ये चैप्टर आपका कंप्लीट हुआ। उस वो बच्चा जो था, हरी सिंह जो था बच्चा, वह समझ गया चीज़ों के बारे में, अपनी चो, चोरी को छोड़ दिया। ठीक है, तो इस प्रकार से इसकी चोरी को छुड़ा करके कहानी ख़त्म हो गई। ठीक है, तो इसी ढंग से कहा, इसीलिए कहा जाता है बच्चों को एकदम अच्छे से ट्रीट करना चाहिए। बच्चों के साथ आप ज़बरदस्ती नहीं करेंगे। कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं बच्चों को ज़बरदस्ती पढ़ाने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। उन्हें सिर्फ समझाना चाहिए, एक गाइडेंस देना चाहिए। अगर वे समझ गए तो वो अपने मन से सारी चीज़ें समझ जाते हैं। तो वही बात है प्यारे बच्चों, ये चैप्टर आपका पूरी तरह से कंप्लीट हुआ। एक एक वर्ड की मीनिंग बताते हुए पूरी तरह से एक चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। अब जो भी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-10 के सभी बच्चों में शेयर अवश्य करेंगे। ये आपकी जिम्मेदारी है प्यारे बच्चों, Class-10 के सभी बच्चों में शेयर करना है, ये आपकी जिम्मेदारी है। और इसके साथ साथ आपका, यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप जैसे नीचे सूरज यादव जौनपुर करके लिखा गया है उसी तरह से यूट्यूब पे सर्च करेंगे, मेरा ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा। आप प्यारे बच्चों वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। ऑफिशियल न्यूज़ के लिए डायमंड क्लासेस ऑफिशियल ऑफिशियल से जुड़ सकते हैं। कुछ भी आप तीनों में से किसी भी चैनल के माध्यम से जुड़ सकते हैं प्यारे बच्चों। तो ये हो गया और आज की क्लास यहीं समाप्त करेंगे, एक बेहतरीन कोट के साथ समाप्त करेंगे, एक बेहतरीन सूक्ति जिसे कहते हैं कोट, उस सूक्ति के साथ आज की क्लास समाप्त करेंगे। उस क्या है?
डूब कर मेहनत करो अपनी आज पर, कल जब उभरोगे ना सबसे अलग ही निखरोगे। तो डूब कर मेहनत करो अपने आज पर, कल जब उभरोगे सबसे अलग ही निखरोगे। तो प्यारे बच्चों, आप एकदम दिल और जान से पूरी तरह जुट जाओ पढ़ाई के लिए, जिससे जिस दिन आपका रिजल्ट आए उस दिन खुशी का आपका ठिकाना न रहे। पूरे सत्र मेहनत किए रहोगे तब उस दिन की एक दिन की खुशी आपको पता चलेगी, उस दिन की मुस्कान, उस दिन की खुशी आपको एहसास होगी। तो इसलिए पूरे सत्र एकदम बेहतरीन से मेहनत करो, ठीक है। आपके लिए आपका पूरा सिलेबस पूरे सत्र कंप्लीट करेंगे प्यारे बच्चों, तो आप लोग उसके लिए टेंशन, इंग्लिश में तो बिल्कुल टेंशन ना लिया करिए, ठीक है। तो इन्हीं उम्मीदों के साथ अब अगली क्लास इसका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन दे देंगे, फिर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन इसका करा देंगे, फिर इसमें जो ट्रू फॉल्स है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, फिल इन दी ब्लैंक्स है, एक ही वीडियो में प्यारे बच्चों कवर कर देंगे। तीन क्लास अभी इसकी बची हुई है, एक शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन अगली क्लास में कराएंगे, फिर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन कराएंगे, फिर एक क्लास में आपका multiple choice question, true false और complete fill in the blanks, तीनों चीज़ें एक क्लास में करा देंगे। और इसके पहले प्यारे बच्चों जो अभी तक करा चुके हैं, जैसे प्रोज में दो चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, पोइट्री में आपका तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, और जो है आपका ए Supplementary रीडर में एक चैप्टर कंप्लीट हो गया, दूसरा शुरू हो गया है, ठीक है। अभी तक यदि आपने पिछली क्लासों को नहीं देखें तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा UP board class tenth English new syllabus, आपको आपकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी UP board class tenth English new syllabus करके प्लेलिस्ट मिल जाएगी प्यारे बच्चों। आप वहां से जाकर के सारी क्लासों को देख सकते हैं, ए टू जेड आपकी जितनी भी क्लासें हैं आप सारी क्लासों को देख सकते हैं और अपने नोट्स को कंप्लीट कर सकते हैं। और वैसे भी तो आपका सितंबर अक्टूबर तक आपको नोट्स प्रोवाइड करा देंगे, तो आप उसकी टेंशन ना लीजिए, लेकिन फिर भी आप अपने नोट्स बना लीजिए क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड हम नोट्स देंगे, कुछ उसमें छाट छाट कर नोट्स कराएंगे। तो प्यारे बच्चों, इन्हीं उम्मीदों के साथ आज की क्लास समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में। आप लोग अपनी, अपना ध्यान रखिएगा, अपने परिवार का ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, मस्त रहिएगा। लव यू ऑल प्यारे बच्चों।